UPSC में सामान्य अध्ययन के मुख्य परीक्षा में चार पेपर हो रहे हैं। जो दूसरा पेपर आपका है वो Indian polity and Governance का है। ऐसे यूपीपीसीएस में सामान्य अध्ययन के आपके छह पेपर हैं, तो उसमें जो पेपर टू आपका है और पेपर फिफ्थ जो है वो आपका polity एंड Governance का पेपर है। तो पेपर फाइव में जो यूपीपीसीएस का यूनिट फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, ये आपका polity एंड Governance से संबंधित है। तो जो आपका यहाँ पे हम समझने की ये कोशिश ये करेंगे कि जो आपका UPSC है और यूपीपीसीएस है, तो UPSC में जीएस पेपर टू और यूपीपीसीएस में जीएस पेपर टू और जीएस पेपर फाइव, ये आपका Indian Polity Governance का सेक्शन है। अंतर क्या है? अगर हम अंतर की बात करें तो जीएस पेपर टू जो आपका UPSC का है और जीएस पेपर टू जो आपका यूपीपीसीएस का है, ये भारत के संदर्भ में आपको राजव्यवस्था का अध्ययन करना है। अभी हम बात करते हैं डिटेल में थोड़ा सा इस पे, बस यहां अभी इतना आप समझना कि जो यहां पे जीएस पेपर टू है और यहां पे जो जीएस पेपर टू है वो भारत के संदर्भ में बात की गई है, जबकि जीएस पेपर फाइव की हम बात करते हैं तो यहां पे यूपी के संदर्भ में जो राजव्यवस्था है उसके बारे में पूछा जाता है। बस ये दोनों अंतर है इसमें कि ये दोनों पेपर भारत के संदर्भ में और ये यूपी के संदर्भ में। तो हमें जो आज की कक्षा में डिस्कस करना है, डिस्कस करना है Indian Polity Governance के बारे में। तो यहाँ पे हम डिटेल में समझेंगे कि इसका syllabus क्या है और syllabus के साथ में आपको क्या चीज़ें प्रीलिम्स में पढ़नी है और क्या चीज़ें मेंस में पढ़ना है, ये हम डिस्कस करेंगे इस कक्षा में। तो जैसे आपके syllabus में लिखा गया Indian Polity Governance and constitution, तो अब यहां पे समझना है कि बोलते बोलते कई बार बच्चे क्या होते हैं, पॉलिटिकल साइंस बोल जाते हैं, जबकि यहां पर दोनों में अंतर है। सबसे पहले आप ये समझें Indian polity, या अगर हम यहां से इंडियन हटा देते हैं तो एक शब्द हो गया आपका polity और दूसरा हो गया पॉलिटिक्स या पॉलिटिकल साइंस। कई बार बोलते बोलते लोग बोल जाते हैं, लेकिन ये गलत है। आपको ये syllabus में पेपर टू में आपको पॉलिटिकल साइंस या पॉलिटिक्स नहीं पढ़ना है, आपको polity पढ़ना है। polity का जो हिंदी है वो है आपका राजव्यवस्था, और यहां पे इसका मतलब है राज्य व्यवस्था। राजव्यवस्था का मतलब होता है यहां पे सरकारों का गठन। राजव्यवस्था का मतलब है सरकार के गठन से, सरकार का गठन। और जो यहां पे हम पॉलिटिक्स की बात करते हैं इसका मतलब होता है स्टेट सिस्टम, कि राज्य बनते कैसे हैं। हमें यहां पर राज्य कैसे बनते हैं ये नहीं पढ़ना है, हमें ये पढ़ना है कि सरकार का गठन कैसे होता है। तो हमें polity में जो अध्ययन करना है वो अध्ययन करना है सरकारों का अध्ययन करना है। तो इसलिए आपके syllabus में क्या लिखा गया है, Indian polity and governance. Polity का मतलब हमें राजव्यवस्था को समझना है, राजव्यवस्था का मतलब सरकार को समझना है, सरकार के स्वरूप को समझना है, सरकार का अध्ययन करना है, ये हमें समझना है यहाँ पर। जबकि पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल साइंस में हम राज्य व्यवस्था के बारे में पढ़ते हैं, स्टेट ओरिजिन कैसे होते हैं इसके बारे में अध्ययन करते हैं। तो ये आपको इतना अंतर आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आपके जो syllabus में लिखा गया, तो ये जो आपका प्री का syllabus है, प्री के syllabus में लिखा गया है आपके Indian polity and Governance, ये आपके प्री के syllabus में लिखा गया। अगर मेंस के syllabus की हम बात करें तो मेंस के syllabus में यहां पर तीन बातें लिखी गई। एक आपका Indian polity, दूसरा जो आपका यहां पे Governance, और तीसरा जो सेक्शन है आपका कॉन्स्टिट्यूशन। ये तीन बातें यहाँ पर मेंस में लिखा गया और इन्हीं आधार पे आपका मेंस का syllabus यहाँ पर पूरी तरीके से डिवाइड होता है। तो हम यहाँ पर बेसिक तीन बातें समझ लेते हैं कि polity क्या है, Governance क्या है और कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। उसके बाद आते हैं कि हमें इस पाठ्यक्रम में पढ़ना क्या है, फिर हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले जैसे अभी मैंने आपको बताया था, हम समझते हैं कि राजव्यवस्था जो है ये क्या है। तो जब राजव्यवस्था क्या है इसका हम अध्ययन करते हैं, तो जैसे हमें यहां पर क्या जानना होता है इसके तहत कि सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, हमें polity के अंतर्गत जानना यह है कि सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट। अब सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट क्या है कि सरकार कैसे बनती है। तो यहां पे आपको समझना यह होगा कि जो सरकार है ये सरकार कैसे बनती है। इसमें अभी मैं बताऊंगा कि आप, आप क्यों ऐसे इसे पढ़ते हैं। तो सरकार कैसे बनती है, इसी में आपको ये समझना है कि जो आपके सरकार का गठन है इसका उद्देश्य कैसा है। तो यहीं पर आप पढ़ते हैं सरकार का गठन। याद करें आर्टिकल 79, 79 में क्या बताया गया कि संसद तीन निकायों से मिलकर बनेगी, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा, इनसे। तो यहां पे आप पढ़ेंगे सरकार कैसे बनती है, सरकार का गठन कैसे होता है और सरकार का उद्देश्य क्या है, ये आप यहां पे पढ़ते हैं। साथ में सरकार के कार्य क्या हैं, ये सब आपको पढ़ना होता है राज्य व्यवस्था में। उसके बाद हम आते हैं Governance, ये है जिसका हिंदी मतलब है शासन। तो जैसे हमने बताया सरकार कैसे करती है, कैसे बनती है, सरकार का गठन, सरकार का उद्देश्य, सरकार के कार्य, ये सारी बातें आपको राजव्यवस्था में पढ़ना है। लेकिन सरकार कैसे कार्य करती है ये जो आपको पढ़ना होता है वो आपको पढ़ना होता है Governance में।
कि सरकार कैसे कार्य करती है, ये आपका Governance का पार्ट है। सरकार नीतियां जो बनाती हैं, तो जो सरकार नीतियां बनाती हैं वो भी आपको अध्ययन करना होता है Governance में। तो ये आपको यहां पे पढ़ना होगा। तो सरकार का गठन, सरकार का स्वरूप, सरकार के कार्य आपको polity में पढ़ना होगा। सरकार कार्य कर, कैसे करती है ये सबको पता है ब्यूरोक्रेसी के माध्यम से, वो आपको Governance में पढ़ना है। सरकार नीतियां कैसे बनाती हैं ये भी जो आपको पढ़ना है, ये आपको Governance में पढ़ना है। तो इन चीजों को आपको यहां पर ध्यान देना होगा। सरकार जो भी कुछ करती है, फिर से मेरी बात को ध्यान देना, सरकार जो भी कुछ करती है और कैसे करती है वो सारी चीजें आपके Governance का पार्ट है। तो मुझे लग रहा है कि आप समझ गए होंगे कि polity और Governance में फर्क क्या है। कई बार बच्चे इसको एक समझ बैठते हैं, लेकिन दोनों में अंतर है। इसीलिए आपके syllabus में स्पष्ट लिख दिया गया है यहां पर कि polity एंड Governance, और दोनों से क्वेश्चन पूछे जाने के तरीके अलग-अलग होते हैं। अब तीसरी जो बातें यहां पर लिखी गई वो लिखी गई syllabus में आपके कॉन्स्टिट्यूशन। तो अब हम समझने का प्रयास ही करते हैं कि संविधान क्या है। संविधान, तो हम संविधान का निर्माण क्यों करते हैं? तो संविधान का हम निर्माण इसलिए करते हैं कि संविधान के माध्यम से राजव्यवस्था का संचालन किया जा सके। अर्थात अब इसे समझने का प्रयास ही करना कि सरकार को क्या करना चाहिए और सरकार के क्या दायित्व हैं, ये सारी बातें जो होती हैं संविधान के माध्यम से तय होती हैं। जैसे हम अगर बात करें तो ऐसा नहीं है कि संविधान हमारे पास 1950 से आया। मुगल सल्तनत की जब यहां पर व्यवस्था थी तो अकबर के समय में एक मजहर तैयार किया गया था जिसमें दैनिक कार्यों का जो लेखा जोखा होता था वो सारे के सारे कार्य बादशाह उसके माध्यम से करता था बिना किसी दबाव के। तो वो मुगल सल्तनत का संविधान था। तो संविधान जो होता है एक प्रावधानों की पुस्तक होती है जो ये तय करती है कि सरकार को क्या करना चाहिए और सरकार के दायित्व क्या हैं, ये सारी चीजें संविधान के माध्यम से पता चलता है। संविधान के माध्यम से ही पता चलता है कि जनता के बीच में और सरकार के बीच में यहां पे संबंध क्या है। संविधान के माध्यम से ही पता चलता है कि राजव्यवस्था का स्वरूप क्या है। अब अगर हम स्वरूप की बात करें तो जैसे जो यहां पे सरकार है, संसदीय सरकार है या अध्यक्षीय सरकार है, एकात्मक सरकार है या संघात्मक सरकार है, ये सारी बातें हमें संविधान के तहत ही पता चल पाती हैं। तो संविधान ही बताता है कि सरकार का दायित्व क्या है, सरकार का गठन कैसे होगा, सरकार का कार्य क्या होगा। तो संविधान का हम निर्माण जो करते हैं वो राजव्यवस्था के संचालन के लिए करते हैं। किसी भी सभ्य देश में वहां का एक संविधान होता है जिसके माध्यम से वहां का राजव्यवस्था का संचालन किया जाता है। तो यहां पर हमें यह अध्ययन करना है। तो जहां तक मुझे लगता है कि आप इन तीनों का मतलब समझ गए होंगे। जैसे हमने बताया आपको कि राजव्यवस्था, polity का मतलब क्या होता है। polity में हमें अध्ययन जो करना है, सरकार कैसे गठन होता है सरकार का, सरकार कैसे बनती है, सरकार का कार्य क्या है, सरकार का उद्देश्य क्या है। Governance में कार्य जो करती है तो सरकार कैसे कार्य करती है, नीतियां बनाती है, अर्थात सरकार जो भी कुछ करती है और वो जैसे भी करती है वो Governance का पार्ट होता है। जबकि जो संविधान है, संविधान का जो निर्माण किया जाता है वो राजव्यवस्था के लिए किया जाता है कि जिसके माध्यम से हम सरकार को यहाँ पर एक व्यवस्थित ढांचा प्रदान करते हैं कि सरकार को क्या करना है और सरकार को क्या नहीं करना है। आपसे एग्जाम में भी जो क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया कि देश में सर्वोच्च क्या है, तो देश में सर्वोच्च क्या है? संविधान है। हमारे यहाँ राष्ट्रपति के पद का जो सृजन है वो संविधान के तहत है। राष्ट्रपति का जो टर्म्स कार्यावधि डिसाइड है वो संविधान के तहत डिसाइड है। प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति नियुक्त करेगा ये संविधान से डिसाइड है। प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति शपथ दिलाएगा संविधान में बताया गया है। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं हमारे जो राज्य व्यवस्था का कंप्लीट स्वरूप है वो संविधान बताता है हमें। तो संविधान शासन को क्या देता है, संविधान और समाज, संविधान ये बताता है कि समाज में समाज और सरकार का आपसी संबंध क्या है, शक्ति का बंटवारा कैसे होगा, ये भी संविधान बताता है। इसके साथ में हमें हमारा संविधान जो बनके तैयार हुआ यह भी संविधान ही बताता है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसे आत्मर्पित अधिनियमित किया गया, ये यही बताता है। तो संविधान को अगर आपको एक लाइन में आपको डिसाइड बताना है तो आप यही बताएंगे संविधान क्या है, प्रावधानों की पुस्तक है और जिसका निर्माण हम राजव्यवस्था के लिए करते हैं, जहां पर हमें बताते हैं कि सरकार को क्या करना चाहिए और सरकार का दायित्व क्या है।
अब हम आते हैं अपने पाठ्यक्रम पे कि आपका पाठ्यक्रम क्या है जो आपके मेंस में रखा गया है। अब इस पाठ्यक्रम को हम दो डायमेंशन में एक साथ, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि UPSC का पाठ्यक्रम क्या है और जो UPSC का पाठ्यक्रम है वही आपका यूपीपीसीएस का पाठ्यक्रम है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आपके syllabus में लिखा गया वो लिखा गया संविधान परिचय। आप लोग कम से कम तीन से चार पेज रख लीजिए और जहां मैं जो बता रहा हूं जो आवश्यक लगे आप नोट करते चलिएगा। तो संविधान परिचय जो आपको ये पढ़ना है, अब इसमें संविधान परिचय में आपको क्या पढ़ना होगा, तो सबसे पहले आपको अपने संविधान की विशेषता पढ़नी होगी। ये संविधान हमारा एक दिन का नहीं है कि एक दिन कर में बन करके तैयार हो गया। हमने साठ देशों के कानूनों का अध्ययन किया और उस अध्ययन के बाद में जो हमें अपनी व्यवस्था के अनुकूल लगी वैसी व्यवस्था को संविधान में हमने जगह दिया है। तो जब हम यहां पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे कि संविधान की आवश्यकता क्यों। तो सबसे पहले आपको पढ़ना क्या है कि संविधान की आवश्यकता क्यों। इसके साथ में जो आपको अध्ययन करना है कि जो हमारा संविधान है, हमारे संविधान में के माध्यम से जो शासन प्रणाली तय की गई है वो शासन प्रणाली कैसी है, संसदीय शासन प्रणाली है। तो संसदीय शासन प्रणाली हमने क्यों अपनाया, क्यों अध्यक्षीय शासन प्रणाली नहीं अपनाया, यह भी आपको यहीं पढ़ना है। ये क्लासरूम में डिस्कस होगा कि भारत ने संसदीय शासन प्रणाली क्यों अपनाई, क्योंकि ब्रिटिश व्यवस्था का कंट्रोल हमारे यहां पर था और इस कारण यह हुआ कि हमें इस व्यवस्था के बारे में अनुभव भी था, समझ भी थी, इसलिए हमने अध्यक्षीय शासन प्रणाली ना अपना करके संसदीय शासन प्रणाली अपने यहां पर अपनाई। एक लंबे समय से गुलामी के दास्ता में हम जकड़े हुए थे, तो हमें एक ऐसी व्यवस्था को जन्म नहीं देना था कि जिसके कारण से क्या हो कि फिर से हम गुलामी में आ जाएं। तो हमारे उस समय जो नीति निर्माता थे उनको लग रहा था कि एक ऐसी व्यवस्था बनाएं कि जहां पे तानाशाही स्थापित होने की जगह ना हो। तो हमें यहीं पे क्या पढ़ना है, संसदीय शासन प्रणाली। यहीं पे हमें जो पढ़ना है शक्तियों का पृथक्करण, सेपरेशन ऑफ पावर। अब जब यहां पे शक्तियों के पृथक्करण की बात करेंगे तो यहां पे हम समझने का प्रयास करेंगे किन के बीच, तो शासन के तीन अंग होते हैं। जो शासन के तीन अंग हैं उसमें एक है आपका कार्यपालिका और दूसरा आपका विधायिका और तीसरा न्यायपालिका। तो इन तीनों के बीच में यहां पर शक्तियों का विभाजन। अब कार्यपालिका का काम क्या है कि जो भी एक्ट हैं, कानून है, इनको यहां पर क्या करना, इंप्लीमेंट करना। तो इनकी जिम्मेदारी है इंप्लीमेंटेशन की। विधायिका का काम यह है कि कानून बनाना, जबकि न्यायपालिका का काम है जस्टिस प्रदान करना। तो इन तीनों में पृथक्करण कैसे किया जाए कि जिसके माध्यम से सामंजस्य हो। अब शासन व्यवस्था की बात करें तो शासन व्यवस्था में दो निकाय हैं, दो मॉडल है, एक अध्यक्षीय मॉडल है और एक आपका संसदीय मॉडल है। अध्यक्षीय मॉडल में यह होता है कि सरकार का पूरा कंट्रोल राष्ट्रपति का उस पर होता है। संसदीय शासन प्रणाली में यहां पर राष्ट्रपति के पास नाममात्र की शक्तियां होती हैं, सारी शक्तियां चुने हुए प्रतिनिधि अर्थात प्रधानमंत्री में होती हैं। तो अध्यक्षीय शासन प्रणाली में जो शास यहाँ पे शक्तियों का पृथक्करण है ये बहुत बहुत अच्छे तरीके से हो पाता है, जबकि संसदीय शासन प्रणाली में शक्तियों का पृथक्करण उतना उस तरीके से नहीं हो पाता जैसे अध्यक्षीय में हो पाता है, क्योंकि हमारे यहाँ जो कार्यपालिका है, कार्यपालिका विधायिका में से है। जो हमारे यहाँ पर जैसे लोकसभा का चुनाव हुआ और लोकसभा का चुनाव 543 सीटों पर हुआ। अब इन्हीं में से जितने मंत्रियों ने शपथ ली, प्रधानमंत्री समेत, ये सारे कार्यपालिका के सदस्य हैं। अभी मैं उस पर नहीं जाऊंगा क्योंकि कार्यपालिका भी दो प्रकार की होती है, एक आपकी अस्थायी कार्यपालिका और एक आपकी अस्थायी कार्यपालिका, जो जिसे हम राजनीतिक कार्यपालिका बात करें। तो अभी यहां पे हम राजनीतिक कार्यपालिका की बात कर रहे हैं, हम अस्थायी कार्यपालिका की बात नहीं कर रहे हैं। तो यहां पे हम देखेंगे तो शासन के इन तीनों अंगों के बीच में पृथक्करण कैसा है वो भी हमें संविधान से ही पता चलता है और वो भी आपको यहीं पे पढ़ना है। तो हमें संविधान की आवश्यकता क्यों है? संसदीय शासन प्रणाली, शक्तियों का पृथक्करण, इसके साथ में हमारे संविधान का स्वरूप क्या है, संविधान का स्वरूप। इसी के साथ में हम यहां पर जो अध्ययन करेंगे वो अध्ययन करेंगे कि संविधान का विकास कैसे हुआ, संविधान का विकास कैसे हुआ। अब संविधान के अगर विकास की बात करें तो जैसे मैंने बताया, हम ऐसा नहीं कि हमारे यहाँ संविधान नहीं होता था, डिपेंड करता था कि जैसे राजा है उसी राजा के आधार पर व्यवस्थाएं तय होती थी। और एक हमारे यहाँ पे भारत में सबसे पहले अगर पेपर गवर्नमेंट स्टार्ट हुई तो मुगलों के समय से स्टार्ट होती है। लेकिन देखा गया कि मुगलों के समय में, अकबर के समय में एक मजार बनाया गया और जिसमें यह था कि जो यहाँ पे दैनिक गतिविधियां हैं उसमें क्या होगा कि बादशाह का नियम माने रखेगा, वहां पे किसी भी प्रकार से कोई उलेमा, कोई काजी, कोई शरीयत का कानून इस पे प्रभावी नहीं होगा। तो ये इस प्रकार के संविधान हुआ करते थे। हमारे यहाँ पे जब ब्रिटिश आते हैं तो ब्रिटिश के समय में सबसे पहला जो चार्टर एक्ट आया था वो आया था 1600, जिसके तहत भारत में ब्रिटिश को एंट्री करवाई गई थी। उसके बाद जो फिर एक्ट आएगा वो आपका एक्ट आता है एक 1729 में आता है और उसके बाद में फिर 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आता है और इसी के बाद से 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, उसके बाद में आपका फिर आएगा Pitt's India Act, Pitt's India Act के बाद में चार्टर एक्ट। तो ऐसे ये सारे प्रावधान हैं कि जिसके माध्यम से एक व्यवस्थित स्वरूप दिया गया। तो यहां पर हम लोग अध्ययन करेंगे कि भारत में जो है संविधान का विकास कैसे हुआ, वो यहीं पर हम लोग पढ़ेंगे। उसके साथ में हमें देखेंगे इस संविधान के माध्यम से ही कि जो शासन है इसकी प्रकृति क्या है, इसका भी अध्ययन हम यहीं पर करेंगे। अब जब हम शासन के प्रकृति का अध्ययन करेंगे तो यहां पर हम देखेंगे कि जो भारत की परिसंघीय व्यवस्था है उसका अध्ययन यहीं पे करना है आपको। जैसे अगर मैं बताऊं आपको तो अमेरिका में, अमेरिका और भारत दोनों में संघीय व्यवस्था है, बट दोनों में संघीय व्यवस्था होने के साथ में दोनों में अंतर है। भारत का संघीय मॉडल अलग है और अमेरिका का संघीय मॉडल अलग है। ये क्यों अलग है यहां पर हम लोग अध्ययन करेंगे। भारत में जो संघ बना वो किसी भी यहां से प्रांत से समझौता करके नहीं बनाया गया, जबकि अमेरिका में, अमेरिका तेरह राज्यों से स्टार्ट किया था और वहां पे जो 51 स्टेट के आसपास हैं वो सारे के सारे समझौते का परिणाम है, जबकि भारत में कोई भी राज्य समझौते का परिणाम नहीं है। तो ऐसा क्यों है? तो हम जब यहाँ पर पढ़ेंगे तो अध्ययन करेंगे कि राज्य के बारे में, यहीं पे डिटेल अध्ययन किया जाएगा कि भारत में ऐसा मॉडल क्यों अपनाया गया। तो हमें जो पहले यूनिट में जो पढ़ना है संविधान परिचय में, तो ये सारी बातों को यहाँ पर अध्ययन करना है। उसके बाद हम अगर बात करें तो जो हमें दूसरा सेगमेंट यहाँ लेना है वो हम पढ़ेंगे उद्देशिका, प्रस्तावना, और जिसे आप बोलचाल की भाषा में हम इंग्लिश में इसे हम प्रयोग करते हैं प्रियम्बल, कि संविधान की प्रस्तावना। तो जैसे प्रस्तावना क्या है, प्रस्तावना, और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों हम पढ़ें इसे और हमारे syllabus में क्यों रख दिया गया इसे। तो एक तरीका होता है, जैसे आप कोई मूवी देखने जाते हैं और जैसे उदाहरण मैं ले लूं बागवान। अब बागवान शब्द से ही झलक जाता है कि इस मूवी में क्या होगा अंदर। तो जो प्रस्तावना है, उद्देशिका है, ये हमें ये बताती है कि हमें पूरा कंप्लीट संविधान पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर हमें किसी भी देश के संविधान को जानना है, अगर संविधान हमें वहां के उस देश के मॉडल को जानना है, सरकार के स्वरूप को जानना है, संविधान की विशेषता के बारे में जानना है, जनता और सरकार के संबंध के बारे में जानना है, तो अगर हम उद्देशिका पढ़ लें तो हमें स्पष्ट हो जाता है कि इस संविधान का उद्देश्य क्या है। तो उद्देशिका में हमारे जो हमारे संविधान का उद्देश्य है वो बताया गया है। अब अगर हम बात करें तो यहां पे क्या बताया गया, तो उद्देशिका में यह बताया गया कि हमारा जो उद्देश्य है वो है समाजवाद। उद्देश्य हमारा जो है वो है पंथ निरपेक्ष। हमें एक ऐसे राज्य की स्थापना करनी है जो सेकुलर स्टेट हो। यहीं पे हमें बताया गया कि जो हमारी सरकार होगी वो कैसी सरकार होगी, संप्रभु सरकार होगी। शासन व्यवस्था का मॉडल क्या होगा, तो शासन व्यवस्था का जो मॉडल होगा वो होगा लोकतंत्र। भारत में व्यवस्था कैसे होगी यहां पर, तो भारत में हम क्या कर रहे हैं, एक वंशानुगत व्यवस्था ला रहे हैं, या हम एक ऐसी व्यवस्था ला रहे हैं या चुनी हुई सरकार ला रहे हैं। तो यहां से हमें पता चल जाता है कि जो भारतीय व्यवस्था है वो गणतांत्रिक व्यवस्था है। तो यहां पे गणतांत्रिक व्यवस्था कि हम गणतंत्र की बातें, तो इसी उद्देशिका से हमें पता चल जाता है कि हमारे संविधान का उद्देश्य क्या है।
कि हमारे, हमें क्या करना है, एक समाजवादी व्यवस्था स्थापित करना है। राज्य व्यवस्था का स्वरूप क्या है, पंथ निरपेक्ष है। सरकार कैसी होगी, संप्रभु होगी। सरकार कैसी होगी, लोकतांत्रिक होगी। शासन व्यवस्था में जो शासन के शीर्ष पर बैठा व्यक्ति होगा वो वंशानुगत नहीं होगा, वो, वो पांच साल के बाद वो निर्वाचित होगा। किसी देश ने अपने यहाँ पर चार साल की व्यवस्था बनाई है, भारत में क्या हुआ है कि पांच साल की व्यवस्था बनाई गई है कि पांच साल के बाद राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा, जबकि अमेरिका में चार साल का होता है। तो यहाँ पर यह तय हो गया और हमें ये चीजें पढ़ना है। इन सबसे आपसे प्रीलिम्स में और मेंस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारत में समाजवाद कैसे स्थापित किया गया। तो जब आप पढ़ेंगे तो इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस में पढ़ेंगे कि भारत में किस प्रकार से यहां पर भूमि सुधार हुआ, सरकार ने कानून बना करके किस प्रकार से जमींदारी प्रथा को समाप्त किया और कैसे यहां पर जमीनों का आवंटन किया गया। पंथ निरपेक्ष की बात करें तो हमारे यहां पर सभी धर्म को अपने धर्म का प्रचार करने, हर व्यक्ति को अपने धर्म को मानने के लिए, प्रचार प्रसार करने के लिए, उसके लिए पूजा पाठ करने के लिए सारी छूट है। बट राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, राज्य क्या है, न्यूट्रल है। तो भारत कोई जैसे Pakistan Islamic state, Bharat secular state, Bharat धार्मिक स्टेट नहीं है। संप्रभुता, सरकार संप्रभु होगी। सम, कैसे संप्रभु होगी कि हम अपने इंटरनल मामले में और एक्सटर्नल मामले में डिसीजन लेने के लिए हम स्वतंत्र हैं, हमारे ऊपर कोई दबाव नहीं है किसी विदेशी सत्ता का। तो ये संप्रभुता का परिचय। हम अगर किसी वैश्विक संस्था का सदस्य बनेंगे तो हमें तय करेंगे कि कब तक हम सदस्य रहेंगे और क्या चीजें हम मानेंगे, क्या नहीं मानेंगे। जैसे 1971 के बाद से बहुत सारे ऐसे संगठन बने और बहुत सारे ऐसे संधियां आई जहां पर भारत सरकार ने साफ-साफ मना कर दिया कि हम इस संधि पर साइन नहीं करेंगे, और उसे भारत सरकार को दबाव में उस संधि पर साइन नहीं करवाया जा सका। ये संप्रभुता की पहचान है। तो सरकार संप्रभुता, लोकतंत्र आप समझते हैं, इन सबको क्लास में डिस्कस किया जाएगा। लोकतंत्र, गणतंत्र। गणतंत्र का मतलब इतना होता है कि जो राष्ट्र का राष्ट्राध्यक्ष है उसका निर्वाचन हो, वो वंशानुगत नहीं होगा। तो पहले यूनिट में हम संविधान की विशेषताएं समझेंगे, संविधान को समझेंगे। दूसरे यूनिट में समझेंगे कि संविधान का उद्देश्य क्या है, ठीक है, किस उद्देश्य के लिए बनाया गया है। तो यहां पर हम ये सारी बातें समझेंगे। और हम जो तीसरा यूनिट डिस्कस करेंगे जहां से आपका संविधान का पार्ट वन स्टार्ट हो जाता है, तो वहां पे और जो हमारे क्लॉज के अकॉर्डिंग जो होगा वो आपका तीसरा टॉपिक होगा। और यहां पे जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे संघ व राज्य क्षेत्र, ये हमारा तीसरा यूनिट होगा जो हम लोग डिस्कस करेंगे और आपके संविधान का ये भाग एक है। तो यहाँ पे संघ एवं राज्य क्षेत्र पढ़ेंगे, यहीं से हम यहीं पर अध्ययन करेंगे राज्यों का विकास, यहीं पे अध्ययन करेंगे हम छोटे राज्य वर्सेस बड़े राज्य, ये अध्ययन करेंगे। उसी के साथ में हम यहीं पे अध्ययन कर लेंगे कि राज्य की परिभाषा क्या है। राज्य की परिभाषा की बात करें तो आपके संविधान में अनुच्छेद 12, 36, 152, 308 में बताया गया है। 12 36 में राज्य का मतलब यहाँ पे सरकार से है, सरकार के निकाय से है, जबकि एक सौ बावन तीन सौ आठ में राज्य का मतलब भौगोलिक क्षेत्र से है, ज्योग्राफी से है। तो ये हम यहीं पर अध्ययन करेंगे। साथ में यहीं पे अध्ययन करेंगे हम राज्यों का पुनर्गठन। एक कानून आया था हमारे यहाँ पर 1956 का, इसी का राज्य के तहत क्या हुआ है कि भारत में राज्यों का गठन किया जाता है। 2019 में जो कश्मीर को, जम्मू कश्मीर को दो भागों में केंद्र शासित प्रदेश में जो डिवाइड किया गया, इसके तहत किया गया। तो हम ये सारी चीजें यहाँ पर हम अध्ययन करने वाले हैं। यहाँ पर जैसे मैं बताऊं कि 15 अगस्त 1947 को जब भारत आजाद हुआ था तो भारत को ब्रिटेन से आजादी मिली। उसी दिन भारत से पाकिस्तान पृथक हो रहा था और जिस दिन भारत को आजादी ब्रिटेन से मिल रही थी उसी दिन भारत पाँच सौ बावन रियासतों की आजादी को छीन रहा था। हम एक देश के रूप में तो आजाद हो रहे थे, लेकिन हम पाँच सौ बावन रियासत अर्थात देश की आजादी छीन रहे थे, क्योंकि वो रियासतें अपने आप में एक देश हुआ करती थी। ठीक है, तो यहां पे हम लोग ये अध्ययन करेंगे। और जब ये यहां पर, तो जैसे मैं आपको संक्षेप में बताऊं कि जब संविधान निर्माण हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जब संविधान बनके तैयार हुआ तो हमारे यहाँ राज्यों का स्वरूप चार प्रकार से हुआ करता था। ये ए टाइप के जो भाग एक राज्य है, पार्ट ए वाले, जो संविधान के भाग 6 में मेंशन है, ये वो राज्य हुआ करते थे जो हमें 15 अगस्त 1947 को ब्रिटिश के द्वारा हैंडओवर किया गया।
बी वाले वो राज्य हुआ करते थे जो आपके संविधान के भाग सात में मेंशन हुए, और इसमें इनका जो उल्लेख था, जो बड़ी रियासतें थीं उन रियासत के राजा को यहां पर राजप्रमुख बना करके ऐसे राज्य बना दिए गए। भाग सी में छोटी-छोटी रियासतें थीं और भाग डी में अंडमान निकोबार। तो भाग सी जो पार्ट एट है संविधान का, और भाग यहाँ पे जो डी है वो पार्ट नौ है, जो आज जिसमें पंचायती राज व्यवस्था का उल्लेख है। तो जब संविधान हमारा बन के तैयार हुआ था तो चार प्रकार के राज्य थे। राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत ये चार प्रकार के राज्य खत्म कर दिए गए, अर्थात भाग नौ वाले और भाग सात वाले राज्य खत्म कर दिए गए और राज्य दो प्रकार के बने, एक पूर्ण राज्य और दूसरा केंद्र शासित प्रदेश। तो आज ये हमारे पास एक तो भाग छह वाले राज्य हैं और दूसरा भाग आठ में केंद्र शासित प्रदेश है। अब अगर हम केंद्र शासित प्रदेश की भी बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश भी हमारे यहाँ पर तीन से चार प्रकार के हैं। एक दिल्ली जिसकी अपनी अलग विशेषता है, तो हम केंद्र शासित जो प्रदेश बना रहे हैं वो अलग-अलग डायमेंशन में बना रहे हैं। दिल्ली का एक अलग मॉडल है, पुदुचेरी की एक डिफरेंट कल्चर है, इसलिए पुदुचेरी सेपरेट है। तो ऐसी अलग-अलग सबकी व्यवस्था। कश्मीर को हमने सेपरेट इसलिए किया क्योंकि वहां पर क्या है, अराजकता थी और वहां का Governance कंट्रोल करने के लिए वहां पर चीजें केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। तो सबके अलग-अलग हैं। जब भाग आठ में पढ़ेंगे तो हम समझने का यहां पर प्रयास करेंगे। तो यहीं पे आपको समझना है, अगर हम बात करें तो भाग वन में ये सारी चीजें हैं और ये अनुच्छेद एक से लेकर के आपके चार तक में सब कुछ ये बताया गया है। तो यहीं पर आप पढ़ेंगे कि भारत के राज्य क्षेत्र को जानेंगे, यहीं पर समझेंगे कि जैसे अगर हम कोई विदेशी क्षेत्र को भारत में मिला लें तो हम कैसे, उसके लिए क्या प्रावधान है, और अगर भारत का कोई क्षेत्र हमें किसी को संधि के माध्यम से अगर देना है तो उसके लिए क्या प्रक्रिया है। जैसे आपने देखा होगा बीच में कि उत्तर प्रदेश में बहुत सारे शहरों के नाम बदले गए और ये सारे अधिकार संसद के पास हैं, तो उत्तर प्रदेश सरकार कैसे कर सकती है। तो भाग उसमें भाग एक में अनुच्छेद तीन में ये प्रावधान है कि आप किसी क्षेत्र का नाम कैसे बदलेंगे, शहर का नाम कैसे बदलेंगे, ये सारा जो अधिकार है संसद के उसमें आता है। तो जब भी स्टेट गवर्नमेंट यहां से कोई अपना बदलाव करके भेजती है तो सेंट्रल में सरकार होने के कारण से वहां के से प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया जाता है। ये सारी चीजें आपको इसी में अध्ययन करना है। अब ये तो हो गया भारत का राज्य क्षेत्र, जो आपको तीसरा यूनिट पढ़ना है। जो आपका चौथा यूनिट यहां पर है जो क्लास में आपको पढ़ाया जाएगा, और ये है आपका पार्ट टू, और यहां पे आपको समझना है नागरिकता, सिटीजनशिप, कि भाग वन में भौगोलिक क्षेत्र था, इस भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाले लोग कौन होंगे, किनको हम इस देश का नागरिक मानेंगे और किनको देश का नागरिक नहीं मानेंगे। किसी भी देश में चार प्रकार के लोग होते हैं। तो पहले ना वो होंगे जो नागरिक उस देश के होते हैं, दूसरे होते हैं निवासी, तीसरे होते हैं वहां पर शरणार्थी, और चौथे होते हैं घुसपैठी। जो नागरिक होगा उसका संपूर्ण अधिकार होता है, अर्थात उस देश में जो भी अधिकार हैं सब उसे प्राप्त होता है। वो संवैधानिक पद को प्राप्त करेगा, उसे सारे अधिकार होंगे। नागरिक होना ही अपने आप में एक बहुत बड़ा राइट होता है। जब हम नागरिक होते हैं किसी देश के, तब हम हम कह करके बात कर रहे होते हैं, हम इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं उस देश को। निवासी होने का मतलब है कि आप यहां से रोजगार के चक्कर में अमेरिका में चले गए और वहां पर जाकर के जॉब कर रहे हैं। शरणार्थी होने का मतलब है कि आप किसी देश से भाग करके आए हुए हैं और गृह मंत्रालय ने क्या किया, आपको उस समय शरण दे दिया है और इस कारण से आप शरणार्थी हैं, अर्थात परमिशन लेकर के आप ठहरे हुए हैं। और घुसपैठी वो होते हैं जो बिना किसी परमिशन के आए होते हैं। इनकी भी कैटेगरी है इलीगल माइग्रेंट की, कि एक तो हो जाता है कि चुपके से बिना पेपर के आ गए हों, एक ऐसा हो जाता है कि वो आए और उनका वीजा पासपोर्ट यहां पर खराब, जैसे क्या हुआ कि गायब हो गया, अब उनके पास कुछ नहीं, वो भी उसी में आ जाते हैं। तो हर देश में ये चार प्रकार के लोग आपको पाए जाएंगे। और आपको मैं अवगत कराऊं कि 2019 में आपने देखा था कि किस प्रकार से विवाद हुआ था एनआरसी और सीए को लेकर के। एनआरसी के तहत हमें इन्हीं को बाहर करना था और सीए के तहत, जो सीए के तहत यह था कि वो नागरिकता प्रदान करने वाला कानून था और इसको लेकर के कैसा विवाद हुआ था। तो यहीं पे हम अध्ययन करेंगे कि हम इस देश जैसे नागरिकता किसको प्रदान करेंगे और जो नागरिकता प्रदान करेंगे वो नागरिकता प्रदान का आधार क्या होगा, कैसे नागरिकता दी जाएगी। तो ये सारी बातें यहां पर अध्ययन कर किया जाएगा। तो नागरिकता में ये सारी चीजें हमें पढ़ना है। तो ये देखेंगे कि किसे हम नागरिकता प्रदान करेंगे, नागरिकता हम कैसे देते हैं, वो नागरिकता को लेकर के जो हमारे यहाँ पर सिटीजनशिप एक्ट है 1955 का, उसको यहाँ पर अध्ययन करेंगे। और इसी में क्या हुआ है कि मल्टीपल टाइम पर अमेंडमेंट हुए हैं और उसी अमेंडमेंट को हम बोलचाल की भाषा में शॉर्ट में बोलते हैं सीएए। तो ये अध्ययन किया जाएगा। इसके साथ में जो आपको यहाँ पर पढ़ना है वो पढ़ना ये है, इसी टॉपिक में एनआरसी क्या है, इसी के साथ में आपको पढ़ना है एनपीआर क्या है। एनपीआर और एनआरसी में फर्क है। एनपीआर ये हो जाता है कि अगर आपने छह महीने उस देश में आपने क्या किया है, रुके हुए हैं, तो एनपीआर में आपका नाम शामिल कर लिया जाता है। जबकि एन, जो आपका एनआरसी है, एनआरसी में उस देश के नागरिकों का नाम शामिल होता है। तो हम यहाँ पर पढ़ेंगे एनआरसी के बारे में और हम यहाँ पर पढ़ेंगे एनपीआर के बारे में। तो एनआरसी, एनपीआर और इसी के साथ में हम एक टॉपिक लेंगे कि जैसे ये जो एनआरसी है और एनपीआर है, सीएए है, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, क्या ये भारत विभाजन का परिणाम तो नहीं? तो इसी में हम लास्ट में ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या ये भारत का, भारत विभाजन का परिणाम तो नहीं है। तो ये भी हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। एनआरसी की क्यों आवश्यकता है ये भी, और जब भी सरकार करवाएगी तो कैसे करवाएगी, ये सारी बातें यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। एक सभ्य देश की पहचान होती है कि कम से कम आप अपने हर व्यक्ति के बारे में जानें और एक उसे एक ऐसा आइडेंटिटी नंबर उपलब्ध कराएँ कि जिसके माध्यम से उसका सारा ब्यौरा आपके पास हो। तो ये नागरिकता में हमें अध्ययन करना है। इसके बाद में आपका जो अगला है पार्ट, वो पार्ट है आपका पार्ट थ्री। और टॉपिक के आधार पर अगर हम बात करें तो ये टॉपिक आपका होगा चार। यहां पे हम लोग अध्ययन करेंगे फंडामेंटल राइट के बारे में। फंडामेंटल राइट एक ऐसा टॉपिक है कि यहां से हर साल की अगर बात करें तो प्रीलिम्स में तो क्वेश्चन आते ही आते हैं, मेंस में भी हर साल क्वेश्चन आता है, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है और देखा जा रहा है कि मूल अधिकार का दायरा बराबर बढ़ता जा रहा है।
जब 2019 में सीए और एनआरसी को लेकर के विवाद प्रारंभ हुआ तो इन विवाद को रोकने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, राज्य सरकार ने निर्देश दिया गया और राज्य सरकारों ने अपने यहां पर इन दंगे को रोकने के लिए इंटरनेट शटडाउन किया। अब जब इंटरनेट शटडाउन कर दिया गया तो उसी समय केरल में परीक्षा होने वाली थी विश्वविद्यालयों की, और मामला चला गया सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमें इंटरनेट पर बात ही नहीं करना है, इंटरनेट क्या है हमें इस पर बात ही नहीं करना है, लेकिन इंटरनेट प्रयोग करने का अधिकार एक व्यक्ति का मूल अधिकार है। और इस आधार पे एक नया अधिकार सुप्रीम कोर्ट ने आपको दे दिया कि इंटरनेट उपयोग करने का अधिकार मूल अधिकार है। ये कैसे मूल अधिकार है ये आपको क्लास में बताया जाएगा। उस समय सीजीआई जो हुआ करते थे वो जस्टिस रमन्ना जी हुआ करते थे जब ये अधिकार दिया गया। ऐसे ही जब अनुच्छेद 21 की आप बात करेंगे तो 21 में स्वच्छ यहां पर पानी का अधिकार, स्वच्छ यहां पर जैसे हवा का अधिकार, प्रदूषण मुक्त, ऐसे यहां पर त्वरित चिकित्सा का अधिकार, ऐसे बहुत से उसमें शिक्षा का अधिकार, ये सारे के सारे अधिकार एज ए फंडामेंटल राइट के रूप में दिए गए हैं। तो यहां पे अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 तक आपका मूल अधिकार है, जिसमें से मेंस के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो आपको आर्टिकल 14 के लिए, 19 के लिए, उसके बाद में 21 के लिए, 22 के लिए, और हम पंथ निरपेक्षता की अगर बात करें तो वहां पर अनुच्छेद 25 से लेकर के 28 तक के लिए। ऐसे ही यूपीपीसीएस में एक क्वेश्चन पूछा गया, वो क्वेश्चन ये था कि अनुच्छेद 32 संविधान की हृदय और आत्मा है। अब ये सीधा सीधा अंबेडकर जी का स्टेटमेंट था, तो संविधान की हृदय और आत्मा क्यों कहा अंबेडकर जी ने, ये आपको बताना था। अनुच्छेद 32 में प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 32 आपका एक ऐसा मूल अधिकार है कि मूल अधिकारों में मूल अधिकार है कि अगर आपके मूल अधिकार का हनन हुआ है तो 32 के तहत आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। बाकी जो न्याय की प्रक्रिया है कि आपको सिविल कोर्ट से गुजरते हुए जाना होगा और यहां आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो ये जो आर्टिकल आपके हैं ये डायरेक्ट कहीं ना कहीं आपके मेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं और इन हर आर्टिकल पे क्लास में डिस्कस होगा। जैसे आधार का मुद्दा, आधार निजता के अधिकार का उल्लंघन करता है या नहीं करता है, ये एक बहुत लंबा विषय था, इस पर यहां पर चर्चा होगी। अनुच्छेद 21 जब आप पढ़ेंगे तो इच्छा मृत्यु की बात होती है, दिया जाना चाहिए नहीं दिया जाना चाहिए, इसकी बात होती है। भारत एक ऐसा देश है जो शांति काल में भी अपने यहां पर हमेशा वो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट को लागू रखता है।
तो हमारे यहाँ पर प्रिवेंटिव डिटेंशन कानून हमेशा लागू रहते हैं। अब शांति काल में ऐसा किसी देश में नहीं है, अमेरिका के कुछ प्रांतों में है, हमा-, हमारे यहाँ पे हमेशा ये लागू रहता है। और अगर इसकी अवधारणा की बात करें तो ये फर्स्ट वर्ल्ड वार से स्टार्ट हो जाता है। जो उस समय डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट जो बना था 1914 का, उसी से तब से क्या हुआ है कि हमारे यहाँ चल रहा है किसी ना किसी रूप में लागू। इस समय नेशनल सिक्योरिटी एक्ट लागू है। इसी के तर्ज पर उत्तर प्रदेश सरकार ने अपना कानून बना रखा है, गुजरात ने बना रखा है, महाराष्ट्र ने बना रखा है। तो निवारक निरोध अधिनियम जो अनुच्छेद 22 में है, <coughs> वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मेंस में पूछे जाते हैं। वहां के उस पर टारगेट करके क्वेश्चन पूछा जाता है और साथ में यहां से प्रीलिम्स में पूछा जाता है, टाडा पोटा इन सब के बारे में पूछा जाता है। ये सारे जितने ही कानून बने 22 को आधार बना करके बने और प्रिवेंटिव डिटेंशन कानून थे। अनुच्छेद 21 एक गरिमापूर्ण जीवन देता है जो मूल अधिकारों में अपने आप में सर्वाधिक इंपॉर्टेंट एक्ट है ये। तो ये सारी चीजें आपको यहां पे अध्ययन करना है फंडामेंटल राइट में। एक मैं बताऊं, जैसे क्या हुआ कि उत्तर प्रदेश में यूपीपीएससी के चेयरमैन हुआ करते थे डॉक्टर अनिल यादव जी। इनके समय में क्या हुआ था कि बहुत सारे उस समय ऐसे मामले आए और उस समय जब इनका चयन करवाया गया था तो चयन करवाते समय हायरार्की को पूरी तरीके से क्या हुआ कि सरकार ने खारिज कर दिया था। और हायरार्की को खारिज करते हुए जो इनसे ऊपर बहुत जितने थे उन सबको हटा करके इनका चयन किया गया। तो अनुच्छेद 32 में एक रिट निकलती है, रिट यहां पर 5 निकलती हैं। एक आपकी रिट है अधिकार परीक्षा, एक है बंदी प्रत्यक्षीकरण, एक है परमादेश, एक प्रतिषेध और एक उत्प्रेषण। अधिकार परीक्षा रिट जो होती है कि आपने जो इस पद को धारण किया है किस अधिकार से धारण किया है, ये रिट जारी हो गई थी। और तो ये सारी चीजें आपको इसी फंडामेंटल राइट में पढ़ना है। जैसे आप बार-बार सुनते होंगे कि राजद्रोह केस के तहत ये व्यक्ति अंदर चला गया, आपको 19 में पढ़ना है इसके बारे में। आरटीआई के बारे में जो आप सुनते हैं वो आपको यहीं पे पढ़ना है। आरटीआई ऐसा नहीं हुआ कि 2005 में आया। जब हमारे यहां पर पार्लियामेंट की अगर हम बात करें तो अठारह सौ बानबे में भारतीयों को पहली बार ब्रिटिश समय में संसद में बोलने का अधिकार दिया गया था और उसके बाद में इन्हें मतदान का अधिकार नहीं था, लेकिन यहां पर बोलने का अधिकार था।
तो ये चीजें अगर हम बात करें तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में सरकार से प्रश्न पूछने का अधिकार विधायिका के सदस्यों को था, आम जनता को नहीं था। तो यहाँ पे आरटीआई की व्यवस्था आम जनता के लिए जो की गई कि वो सरकार से प्रश्न पूछ सके, वो किया गया 2005 में। बाकी ये व्यवस्था पार्लियामेंट के सदस्य जो हुआ करते थे, केंद्र में एमपी और राज्यों में एमएलए, ये सरकार से प्रश्नकाल के दौरान ये प्रश्न करते थे कि आपका जो प्रोजेक्ट है क्यों नहीं पूरा हो रहा है। वही चीजें आम जनता को 2005 में दिया गया, ये 19 के तहत दिया गया। ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पर अध्ययन करेंगे फंडामेंटल राइट में। उसके बाद में जो अगला सेक्शन हमें डिस्कस करना है वो हम लेंगे आपका पार्ट 4 में, जिसे हम बोलते हैं DPSP, directive principle of state policy, राज्य का नीति निदेशक तत्व। अब जैसे ये दो चीजें हैं, भाग 3 में है आपका मूल अधिकार, भाग 3 में आपका है मूल अधिकार जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे, और भाग 4 में है आपका डीपीएसपी। ये आपका 3 में और ये आपका 4 में। मूल अधिकार राज्य को कुछ करने के लिए रोकता है कि आप ये नहीं कर सकते हैं, जबकि डीपीएसपी राज्य को कुछ करने के लिए कहता है कि आप ये करेंगे। तो डीपीएसपी एक सकारात्मक अवधारणा होती है, जबकि यहां पर फंडामेंटल राइट जो होती है एक नेगेटिव अवधारणा होती है। ये राज्य को कुछ करने के लिए रोकती है, जबकि ये राज्य को कुछ करने के लिए कहती है। जितने आपका सोशल जस्टिस के तहत जो भी राज्य क्या करती हैं, कार्य करती हैं, सब डीपीएसपी का पालन करती हैं। जैसे आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर बन रहे हैं, महिला सशक्तिकरण की तरफ कार्य किया जा रहा है, वृद्धों के लिए काम किया जा रहा है, बच्चों को स्कूल भेजा जा रहा है, बच्चों को मिड डे मील दिया जा रहा है, आयुष्मान भारत योजना के तहत स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाई जा रही हैं, मनरेगा के तहत रोजगार कार्यक्रम दिए जा रहे हैं। ये सब के सब क्या हैं, डीपीएसपी के तहत सरकारें करती हैं। तो ये चीजें जो पढ़ना है ये आपका अनुच्छेद 36 से लेकर के और 51 तक है, जो हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि यहाँ पे सरकार का उद्देश्य क्या है, सरकार को क्या-क्या करना है, ये सारी बातें यहाँ डिस्कस किया जाएगा। उसके साथ में एक यहाँ पर नया पार्ट जुड़ा था संविधान में, जो है आपका 4A, और 4A आपका जो है वो है फंडामेंटल ड्यूटीज। ये हमारे मूल संविधान में नहीं था।
तो मूल संविधान में नहीं था और ये बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में इसे जोड़ा गया। सरदार स्वर्ण सिंह समिति बनी थी, उनके रिकमेंडेशन पर जोड़ा गया। और जोड़ने का उद्देश्य था कि अधिकार तभी कहीं ना कहीं क्या हो पाएंगे, बेहतर हो पाएंगे और अच्छे तरीके से वो जैसे प्रभावी होंगे जब कहीं ना कहीं क्या होगा कि उनके साथ में कर्तव्य भी जुड़े। तो उस समय मूल संविधान हमें तो हमारे ये था नहीं, बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत इसमें 10 फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ी गई थी। आगे चल करके ग्यारहवीं ड्यूटी जो यहाँ पर जोड़ी गई वो आपके छियासीवें संविधान संशोधन के तहत स्थापित कर दिया गया था। और जो आपके शिक्षा से संबंधित है, इसमें कहा गया कि प्रत्येक अभिभावक या संरक्षक का दायित्व है कि वो उस बच्चे को 6 से लेकर के 14 वर्ष का जो बच्चा है उन्हें शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए प्रयास करें। तो ये स्थापित किया गया, 2002 में स्थापित किया गया था। तो अब जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं वो हमारे यहाँ पर 11 हैं, तो इसको हम पढ़ेंगे। यहाँ पर जो कर्तव्य सौंपा गया है कि जैसे जो धरोहरें हैं उनका हम सम्मान करें, धरोहरों का सम्मान करें, हमारी संस्कृति जो है उसका सम्मान करें, संविधान का सम्मान करें। उसके साथ में जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, जो देश के लिए बलिदान दिए हैं, तो उनका हम क्या करें, उन्हें एक आदर्श के रूप में रखें, उनका सम्मान करें, राष्ट्रध्वज का सम्मान करें। ये सारी बातें इसमें बताई गई हैं जो आपको क्लास के दौरान पढ़ाया जाएगा। अगला जो हमें डिस्कस करना है इसके साथ में, तो अभी जैसे मैंने आपको बताया part 1, part 2, part 3, part 4 और पार्ट 4 ए। इसके बाद में जो हमें यहाँ पर एक अध्ययन करेंगे, अब इन चीजों को लेकर के जो हमारा पार्ट 3 है फंडामेंटल राइट और पार्ट 4, इन दोनों में विवाद हुआ। विवाद का कारण क्या था कि एक तो आप भाग 3 में सरकार को कुछ करने के लिए रोकते हैं क्योंकि वहां फंडामेंटल राइट है, वो एक व्यक्ति का मूल अधिकार है, और भाग 4 में सरकार को आप कुछ करने के लिए विवश करते हैं। तो जो भाग 4 में है, तो स-, अब सरकार के सामने जब देश आजाद हो गया तो सबसे बड़ी चुनौती थी कि देश में सामाजिक न्याय स्थापित किया जाए। अब सामाजिक न्याय के उसमें सबसे जो पहला कदम था कि लैंड रिफॉर्म किया जाए और संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार के रूप में वहां पे मेंशन कर दिया गया, जिसको लेकर के विवाद प्रारंभ होता है। और उसी संपत्ति के अधिकार को लेकर के और एक केस हो गया था आपका शिक्षा को लेकर के, और इन दोनों के आधार पे पहला संविधान संशोधन हुआ था।
और जो पहला संविधान संशोधन हुआ वहीं से क्या हुआ कि फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी इन दोनों में टकरार प्रारंभ हुआ कि किसको हम वरीयता दें और किसको वरीयता ना दें। और यहीं से एक आगे चल करके इसी टकरार का परिणाम होगा कि 1973 में सर्वोच्च न्यायालय ने आपके एक डिसीजन दिया और वो डिसीजन था आधारभूत ढांचा। यहां पर तो ये आधार जो था आपका आधारभूत ढांचे का था। तो यहां पे हमें पढ़ेंगे कि आधारभूत ढांचा जो है वो क्या है, और इसी साथ में हम देखेंगे एक टॉपिक संविधान संशोधन। अब तक भारत में टोटल 106 संविधान संशोधन हो चुके हैं। 106वां संविधान संशोधन जो आपका नारी वंदन अधिनियम है, जहां पे लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं को वन थर्ड रिजर्वेशन देने की बातें की गई हैं, वो हम यहाँ पे अध्ययन करेंगे। तो हमें देखेंगे कि भारत में संविधान जो संशोधन है ये कैसे होता है। तो संविधान संशोधन जो होता है इसकी प्रक्रिया क्या है ये हम अध्ययन करेंगे यहीं पर। तो आधारभूत ढांचा और संविधान संशोधन ये पढ़ेंगे। तो ये एक फेज में हम लेकर के इस सेगमेंट को अध्ययन करेंगे। तो ये हमारा ये पहला सेगमेंट होगा। उसके बाद में हम अगर बात करें तो अब यहाँ पे हम थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने सबसे पहले क्या उठाया, संविधान की विशेषताएं। उसके बाद में हम भारत के राज्य क्षेत्रों के बारे में, उस राज्य क्षेत्र के जनसंख्या के बारे में, और जो वो जनसंख्या है उस जनसंख्या को नागरिकता देने का आधार क्या होगा, उस आधार के साथ में उन्हें हम अधिकार क्या देंगे, और उस अधिकार के साथ में यहां पर राज्य का क्या दायित्व है उनके लिए, ये सारी बातें हमने यहां पर समझी है। अब जो हम अगला इसमें अध्ययन करेंगे वो ये करेंगे कि सरकार के बारे में। तो अब जो हमें अध्ययन करना है, हमें वो सरकारों का अध्ययन करना है। अब हम जब सरकारों के अध्ययन की बात करते हैं तो भारत में जब हम सरकार की बात करें तो दो जैसे संघीय सरकारी उसमें मॉडल है। तो संघीय मॉडल में हम बात करेंगे तो एक सरकार हमारी होती है संघ सरकार, और दूसरी सरकार जो हमारी होती है वो होती है राज्य सरकार।
तो यहाँ पे हम देखेंगे संघ सरकार और इसके साथ में हम यहाँ अध्ययन करेंगे राज्य सरकार। राज्य सरकार का जो अध्ययन है वो हमें करना है पार्ट सिक्स में, और जो संघ सरकार का अध्ययन है वो हमें करना है पार्ट फाइव में। अब अगर हम जब यहाँ पे संघ सरकार की बात करें तो यहीं पर हम लोग समझने का प्रयास ही करेंगे कि संसद, अब संसद के बारे में आर्टिकल 79 में बताया गया कि आपके संसद का गठन कैसे होगा। यहीं पर हम संसद का अध्ययन करेंगे। यहाँ पर हम प्रेसिडेंट का अध्ययन करेंगे, वाइस प्रेसिडेंट का अध्ययन करेंगे, यहीं पे हम लोकसभा का अध्ययन करेंगे, राज्यसभा का अध्ययन करेंगे। जैसा अभी पता है कि आपका लोकसभा का चुनाव हुआ और लोकसभा चुनाव के बाद में नई सरकार का गठन भी हो गया है। तो लोकसभा का गठन कैसे होता है, लोकसभा का कार्य क्या है, लोकसभा राज्यसभा में क्या अंतर है, कहाँ कितनी शक्तियों का अंतर है, कहाँ पर दोनों की शक्तियां समान हैं, ये सारी चीजें हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे। इसी के साथ में हम यहीं पे अध्ययन करेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का, इसी के साथ में पीएम का, प्राइम मिनिस्टर, और प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ में जो आपको अध्ययन करना है वो करना है कैग के बारे में, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल सीएजी। भारत सरकार अगर सर्वाधिक किसी से डरती है तो सीएजी से ही डरती है। उसके साथ में हम अध्ययन करेंगे यहाँ पर अटॉर्नी जनरल के बारे में कि महान्यायवादी जो भारत का एक कानूनी सलाहकार होता है, तो इसके बारे में यहीं पर अध्ययन करना है हमें। तो ये जो सारी चीजें हैं ये हमें संघ सरकार के तहत अध्ययन करना है। जैसे आपने चर्चा में देखा कि इस बार सबसे ज्यादा जो चर्चा रहा वो रहा प्रोटेम स्पीकर का। तो नई सरकारों के गठन के बाद प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति होती है, तो हम यहां पर अध्ययन करेंगे। इसके साथ में हम अध्ययन करेंगे स्पीकर का और डिप्टी स्पीकर का। ऐसे हम राज्यसभा की बात करें तो वहां पर जो चेयरमैन और वाइस चेयरमैन है उनका अध्ययन करेंगे। तो कंप्लीट हम पार्ट फाइव में हमें ये सारी चीजों का अध्ययन करना है। ऐसे हम पार्ट सिक्स की बात करें तो पार्ट सिक्स में जो हमें अध्ययन करना है, यहाँ पे हमें अध्ययन करना है राज्य विधानमंडल का।
थोड़ा सा अंतर है। अगर हम बात करें तो जैसे हमारी संसद है ऐसे राज्य की विधानमंडल भी है। हमारी संसद जैसे यहाँ पे राष्ट्रपति राज्यसभा और लोकसभा से मिलकर बनती है, ऐसे राज्य विधानमंडल भी राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद से मिलकर बनती है। बट है क्या कि हमारे सभी राज्यों में विधान परिषद नहीं है। विधान परिषद जो है टोटल हमारे यहाँ पर सात राज्यों में है। अब इसके कारण से क्या है कि ये हम जो बहुत सारे राज्यों में विधानमंडल का जो गठन होगा वो राज्यपाल और राज्य विधानसभा के माध्यम से होगा। यूपी में हमारे विधान परिषद है, तो हम यहाँ पे जो अध्ययन करेंगे तो राज्य विधानमंडल का, इसके साथ में जो राज्य का प्रमुख है राज्यपाल, उसका अध्ययन करेंगे। साथ में हम यहाँ अध्ययन करेंगे कि विधानसभा और विधान परिषद, इसका अध्ययन, और साथ में हम एक तुलना ये करेंगे कि विधान परिषद क्या राज्यसभा की तरह कार्य करती है, विधान परिषद क्या राज्यसभा की तरह कार्य करती है। तो एक अध्ययन हम यहीं पे हम करेंगे इसके बारे में। साथ में इसी के अतिरिक्त एक अध्ययन हमें जो करना है वो ये करना है स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट में यहां पर भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। अब अगर मैं बात करूं यहां पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, यहां बताया गया है कि टोटल पंद्रह प्रतिशत होंगे, लेकिन जब हम राज्यों की बात करते हैं, यहां पर हम जब बात करते हैं तो यहां पर हमारे यहां पर यहां भी पंद्रह प्रतिशत हैं, लेकिन कुछ राज्यों के लिए अपवाद रखा गया है कि जहां पर ये संख्या ऐसी नहीं है तो आप वहां पर एक लिमिटेशन बताया गया है कि आपको बारह मंत्री बनाना ही होगा, क्योंकि कई राज्य हमारे यहां पर हैं कि जहां पर विधानसभा की संख्या चालीस और साठ के आसपास है। तो जब हम वहां पे पंद्रह प्रतिशत की बात करेंगे तो कायदे से दस मिनिस्टर भी नहीं होंगे, और हर राज्य में उस राज्य की व्यवस्था को संचालित करने के लिए कम से कम जो हमें आवश्यकता पड़ती है वो वहां पर कम से कम अस्सी विभाग के आसपास होते हैं। तो किसी व्यवस्था को संचालित करने में इतने लोग यहाँ पर सफिशिएंट नहीं होंगे, तो हमें यहाँ पर इसके बारे में भी अध्ययन करना होगा। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, साथ में हम चीफ मिनिस्टर के बारे में अध्ययन करेंगे, और यहाँ पे एडवोकेट जनरल के बारे में। जैसे वहां पर सेंट्रल में अटॉर्नी जनरल होता है, ऐसे क्या होगा कि राज्य में एडवोकेट जनरल होता है जो राज्य का कानूनी सलाहकार होता है। तो इसका अध्ययन हमें करना है। इसी के साथ में तो ये हमारा ये हो गया। इसके साथ में भारत में जब हम सरकार की बात करते हैं तो भारत में दो सरकारें नहीं हैं, संघीय व्यवस्था है, लेकिन हमने विकेंद्रीकरण शासन प्रणाली अपनाई है। तो एक सरकार हमारी होती है जो सेंट्रल की होती है, दूसरी सरकार जो हमारी होती है स्टेट की होती है, और एक सरकार हमारी है जिसे हम लोकल बॉडी बोलते हैं, स्थानीय निकाय, स्थानीय निकाय जिसे पंचायती राज व्यवस्था के नाम से जाना जाता है। तो यहां पर एक आपको इसका भी अध्ययन करना है, और हम लोग जब ये करेंगे तो इन तीनों को साथ में करेंगे। पार्ट आपका सिक्स, पार्ट एट और पार्ट नाइन, इसका एक साथ अध्ययन करेंगे। पार्ट सेवन को संविधान से डिलीट कर दिया गया है, अब ये पार्ट का हिस्सा ही नहीं है। तो इस तरह से हम करेंगे। तो ये तो हो गया हमारे सरकारों को लेकर के। उसके बाद में जो हम अब जो हम अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे वो करेंगे न्यायपालिका। तो जब हम न्यायपालिका पढ़ेंगे तो न्यायपालिका में जैसे आपका सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के साथ में आपका जिला न्यायालय जो अधीनस्थ न्यायालय है, इसी के साथ में न्यायपालिका के उस पे तर्ज पर एक आपका है ट्रिब्यूनल है, अधिकरण है, जो विशेष चीज़ों के लिए गठन किया जाता है। जैसे रेलवे का अलग है, इनकम टैक्स का अलग है, पर्यावरण को लेकर के एनजीटी है। तो हम जब ये पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो इसी क्रम में एक साथ में हम सारे न्यायपालिका को ले लेंगे कि जिससे आपको कनेक्ट करने में आसानी होगी। तो जैसे मैं उसमें बताऊं कि जो इंडियन जुडिशियल सिस्टम है, हम लोग पढ़ते समय पर इसे देखेंगे कि भारत में न्यायपालिका का विकास कैसे हुआ। अब अगर न्यायपालिका के हम विकास की बात करें तो सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आया था। इस एक्ट के माध्यम से कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय का गठन हुआ। वो जो उच्चतम न्यायालय है वो आज का उच्चतम न्यायालय नहीं है। उसके बाद में अठारह सौ इकसठ के एक्ट के तहत हाईकोर्ट का गठन हुआ और नाइनटीन थर्टी फाइव का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है इसके तहत भारत में फेडरल कोर्ट की स्थापना हुई। इसी फेडरल कोर्ट को अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास को तब्दील कर दिया गया सर्वोच्च न्यायालय में।
तो जो आज का सर्वोच्च न्यायालय है, इसका जो गठन हुआ था 1935 के एक्ट के तहत फेडरल न्यायालय में के रूप में हुआ था और इसी का परिवर्तित रूप सर्वोच्च न्यायालय है। तो यहाँ पे हम पढ़ते समय पर देखेंगे, ये आपके संविधान के भाग पांच में बताया गया है चैप्टर फोर में कि सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां क्या हैं, सर्वोच्च न्यायालय के कार्य क्या हैं, सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्तियां कैसे होती हैं, तो ये सारी चीजें, बेंचों का गठन कैसे होता है, ये सारी चीजें हम सर्वोच्च न्यायालय में अध्ययन करेंगे। इसके साथ में एक जो यहाँ पर एक सबसे जो विवादित टॉपिक बना रहता है, हर साल चर्चा में बना रहता है, कोलेजियम सिस्टम। कि कोलेजियम सिस्टम क्या है। भारत एकमात्र ऐसा देश है पूरे विश्व में कि जहां पे न्यायाधीश ही न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं और इसी कोलेजियम सिस्टम के माध्यम से ये कितना अच्छा है कितना बुरा है, इसे समाप्त करने के लिए एनजेएसी एक कानून आया था, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने इसे क्या किया, असंवैधानिक करार करते हुए इसे रद्द कर दिया। तो हम ये देखेंगे, इसी के साथ में जो हम अध्ययन करेंगे, हम अध्ययन करेंगे उच्च न्यायालय के बारे में। अब जैसा मैंने बताया कि 1861 के तहत उच्च न्यायालय का गठन हुआ था भारत में, तो वर्तमान में 25 हाई कोर्ट हमारे यहाँ पे कार्यरत हैं। इनके कार्य क्या हैं, अधिकार क्या हैं, शक्तियां क्या हैं, ये सारी चीजें हम देखेंगे। किस मामले में हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की शक्तियां जो हैं, हाई कोर्ट किस मामले में सर्वाधिक शक्तियां सुप्रीम कोर्ट से ज्यादा हासिल करता है, ये भी हम देखेंगे। हाई कोर्ट के क्षेत्राधिकार के बारे में हम अध्ययन करेंगे। ये चीजें हम यहाँ पर देखेंगे। साथ में पार्ट सिक्स में ही आपका जो चैप्टर सिक्स है वहां पे बताया गया है अधीनस्थ कोर्ट के बारे में, जो आपके जिला न्यायालय हैं, तो इनके नियुक्तियों का प्रावधान क्या है, इनका क्षेत्राधिकार क्या है, ये चीजें यहां पर अध्ययन करना है आपको। इसी के साथ में संविधान का पार्ट फोर्टीन ए, जो चौदह ए है, वहां पे दो अनुच्छेद हैं, एक है अनुच्छेद 323 से और एक है अनुच्छेद 323 बी, जो हमारे मूल संविधान का हिस्सा नहीं था, ये संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया। तो यहाँ पे ट्रिब्यूनल के बारे में बताया गया है। 323 ए में प्रशासनिक अधिकारियों को लेकर के ट्रिब्यूनल के बारे में बात किया गया है कि जैसे कैट और यहाँ पे सैट की बात की गई है। 323 बी में विशेष क्षेत्र को लेकर के है, जैसे नदी जल विवाद को लेकर के मुद्दा हुआ तो उसको लेकर के ट्रिब्यूनल बनाए जाने की बात की गई। इनकम टैक्स को लेकर के एनजीटी को यहाँ जैसे आपका काम कर रहा है, पर्यावरण को लेकर के, तो ऐसे बहुत सारे हमारे यहाँ पर ट्रिब्यूनल हैं जो इसके तहत गठित किए जाते हैं। तो हम ये भी यहीं पर अध्ययन करेंगे। साथ में न्यायपालिका ने इसके अलावा बहुत सारी पहल की है। हमारे न्यायपाल न्यायिक व्यवस्था में बहुत सारे केस पेंडिंग हैं। इस केस का इस केस पेंडिंग को हल करने के लिए न्यायपालिका ने जो व्यवस्था किया, यहाँ पर एक हम लोक अदालत का, तो लोक अदालत का भी हम यहाँ पे क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे कि लोक अदालत क्या है और कैसे कार्य करती है, इन सब का अध्ययन यहीं पर करना है आपको। इसके साथ में लोक अदालत के साथ में एक आपका फैमिली कोर्ट, फैमिली कोर्ट के बारे में भी यहीं पर आपको अध्ययन करना है। इसके अलावा एक जब से आप लोगों ने क्या किया, दिखाया गया है कि प्रेजेंट टाइम में ई मार्केटिंग का दौर है कि घर बैठे हुए फ्लिपकार्ट, अमेजान, इन सब जगह से क्या होता है कि हम ऑनलाइन परचेजिंग करते हैं। कई बार ऐसा हो जाता है कि आपने एक जैसे अधिकतम कास्ट की कोई भी चीज़ें मंगवाई और मंगवाने के बाद में उस आप प्रोडक्ट से संतुष्ट नहीं है, आपने उसे रिटर्न किया। रिटर्न करने के दौरान अब क्या हुआ कि प्रोडक्ट रिटर्न तो हो गया है लेकिन फंड ट्रांसफर नहीं हुआ। अब फंड ट्रांसफर करने के लिए आपके पास क्या विकल्प है, तो इसके लिए व्यवस्था जो की गई कि इस समय जो स्थितियां हैं मार्केट की, उसके लिए कंज्यूमर कोर्ट की व्यवस्था की गई कि उपभोक्ता अगर किसी भी चीज़ों से असंतुष्ट है तो वो जाकर के कंज्यूमर कोर्ट में अपना केस फाइल कर सकता है। तो यहाँ पर आपको जो पढ़ना है कंज्यूमर कोर्ट के बारे में भी यहीं पढ़ना है। इसके साथ में एक हमारे यहाँ पर व्यवस्था है मध्यस्थम सुलह केंद्र की, इसके बारे में भी आपको यहीं पे पढ़ना है। इसके साथ में विलेज न्यायालय जो लंबे समय से चर्चा में था, तो विलेज कोर्ट के बारे में भी आपको यहीं पर ये सारी चीजें आपको यहीं पर एक साथ में पढ़ाई जाएगी। एक अच्छी पहल जो न्यायपालिका में स्टार्ट हुई पीआईएल की, पहले हमारे यहाँ होता था कि पीड़ित परिवार ही न्यायपालिका में जाकर के मदद मांग सकता था, पीड़ित व्यक्ति ही जाएगा। और इस प्रणाली के माध्यम से कई बार ऐसा हो जाता था कि उस व्यक्ति को इसकी समझ ना होने के कारण से वो न्याय प्राप्त नहीं कर पाता था। न्यायपालिका ने एक अच्छी पहल ये किया कि आपको हमारे पास आने की आवश्यकता नहीं है, आप पोस्ट कार्ड के माध्यम से, लेटर के माध्यम से आप हमारे पास चीजें भेज सकते हैं, और व्यवस्था करवा दिया गया पीआईएल की। पीआईएल का एक अच्छा परिणाम ये हुआ कि अंतिम व्यक्ति तक कहीं न कहीं ना कहीं न्याय उपलब्ध भी हो रही है, लेकिन इसका प्रभाव ये हुआ कि न्यायपालिका में केसों की भरमार सी लग गई। तो हम यहाँ पे जो अध्ययन करेंगे, कंप्लीट न्यायपालिका का अध्ययन करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट से लेकर के और हम विलेज कोर्ट तक पढ़ेंगे, जितने भी प्रकार के यहाँ पर चीजें हैं सबका अध्ययन यहाँ पर हमें करना है। एक फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने की बात हुई कि हम क्या करेंगे, अब फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन करेंगे, तो यहाँ पर इसका भी एक पहल किया गया। तो ये सब हम क्या करेंगे, यहाँ पर अध्ययन करेंगे। उसके बाद इस क्रम में जो हमारा अगला टॉपिक होगा, अब हम अब इसके अलावा सेंट्रल और स्टेट रिलेशन को हम अध्ययन करेंगे। जो हम अगला टॉपिक लेंगे पढ़ने के क्रम में, तो जब हम संघ और राज्य संबंध की यहाँ पर बात करेंगे तो हमें जो संबंध यहाँ पर देखना है, सामान्यतः संघ और राज्य के जो संबंध हैं वो दो प्रकार के संबंध हैं। एक संबंध आपका है प्रशासनिक संबंध और एक संबंध आपका है विधायी संबंध। तो एक संबंध प्रशासनिक और दूसरा है आपका विधायी संबंध। प्रशासनिक और विधायी संबंध के बारे में संविधान का जो भाग 11 है उसमें वर्णन किया गया है इनके बारे में कि केंद्र और राज्य का प्रशासनिक और विधायी संबंध क्या होगा। जैसे किन विषयों पर केंद्र कानून बनाएगी, किन विषयों पर राज्य बनाएगी। इसी में क्या हुआ है कि सातवीं अनुसूची के तहत डिसाइड कर दिया गया है कि संघ सूची पर कानून बनाने का अधिकार संघ का, राज्य पर राज्य का होगा और समवर्ती सूची पर कानून बनाने का जो अधिकार है वो है दोनों को है। इसी में प्रशासनिक संबंध के बारे में बताया गया। तो सामान्यतः जो संबंध है वो दो ही है, प्रशासनिक और विधायी। अब देखा यह जा रहा है कि वित्तीय मामले में जो राज्य हैं वो केंद्र के ऊपर निर्भर हैं, तो सेंटर के ऊपर निर्भर होने के कारण से एक संबंध यहां पर हम अध्ययन करते हैं जो है वित्तीय संबंध, और यहां पर हम ये भी संबंध देखते हैं जिसका उल्लेख किया गया है संविधान के भाग 12 में। तो 11 में प्रशासनिक और विधायी संबंध के बारे में बताया गया है और 12 में जो बताया गया है वित्तीय संबंध के बारे में बताया गया है। तो अगला टॉपिक जो हम अध्ययन करेंगे संघ एवं राज्य संबंध में, इसको हम देखेंगे। इसके अलावा जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा अंतरराज्यीय परिषद के बारे में। अंतरराज्यीय परिषद, इंटर स्टेट काउंसिल, ये हमें अध्ययन करना है कि इसका गठन कैसे होता है, इसका कार्य क्या है, ये सारी चीजें हम देखेंगे। ठीक है, इसी के माध्यम यहां पर लगभग इसके माध्यम से क्या किया जाता है कि जितने विवाद जो होते हैं स्टेट स्टेट के, इन विवाद को हल करने का प्रयास किया जाता है। जैसे भारत में जो राज्यों के मध्य सबसे बड़ा विवाद है वो नदी विवाद को लेकर के है कि नदियों के जल का बंटवारा कैसे हो। ये विवाद भारत में बहुत बड़ा विवाद के रूप में है जो दो राज्यों के बीच में परस्पर है। इसके अलावा जो हम अगला टॉपिक लेंगे वो अध्ययन करेंगे वित्त आयोग को।
वित्त आयोग जिसका जो मुख्य कार्य है कि केंद्र और राज्य के बीच में अर्थ का बंटवारा कैसे होगा, पैसे का बंटवारा कैसे होगा, राजस्व का बंटवारा कैसे होगा, ये कार्य है। वित्त आयोग बीच बीच में क्या करती है, भारत सरकार को सलाह भी देती है। जैसे क्या हुआ कि चौदहवें वित्त आयोग ने रिकमेंड किया कि अब राज्यों को यहाँ पे कर में हिस्सेदारी जो दी जाएगी बत्तीस प्रतिशत से बढ़ा करके बयालीस प्रतिशत दिया जाएगा। जबकि पंद्रहवें वित्त आयोग ने सलाह दिया कि आप जो ये बयालीस प्रतिशत दे रहे हैं इसे घटा करके इकतालीस कर दें और जो बचा एक प्रतिशत है ये हम जम्मू कश्मीर के विकास में क्या करेंगे, लगाएंगे। वित्त आयोग ने ही रिकमेंड किया था कि अब राज्यों को क्या किया जाना चाहिए, यहाँ पर पिछड़े राज्य का दर्जा नहीं देना चाहिए, विशेष राज्य का दर्जा नहीं देना चाहिए। और इसकी बातों को सरकार क्या करती है, मानती भी है। लगभग अगर वित्त आयोग ने कोई अनुशंसा की है तो उसे सरकार गंभीरता से लेती है। तो हम यहाँ पर इसको अध्ययन करेंगे। इसके साथ में अब जो हमारा अगला टॉपिक होगा, इसी पढ़ने के क्रम में हम आएंगे देखेंगे संस्था के बारे में। अब जब हम संस्था के बारे में देखेंगे तो संस्था यहाँ पर दो प्रकार की संस्थाएं हैं। एक संवैधानिक संस्था है और एक संस्था है आपकी जो गैर संवैधानिक संस्था है। अब जो यहाँ पे आपकी संवैधानिक संस्था है, इसमें हम लोग क्या-क्या अध्ययन करेंगे। एक हम यहाँ पर इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन के बारे में अध्ययन करेंगे। अब जब इलेक्शन कमीशन के बारे में अध्ययन करेंगे तो क्या-क्या हम पढ़ेंगे। जैसे मैं बताऊं कि ब्रिटेन में चुनाव आयोग जाकर के 2009 के आसपास बनता है। भारत में चुनाव आयोग की बहुत बड़ी भूमिका है। चुनाव आयोग क्या करता है, लोकसभा, आपका लोकसभा है, विधानसभा है, राज्यसभा है, विधान परिषद है, इन सब चुनाव करवाने की जिम्मेदारी इसी की है। इलेक्शन कमीशन को लेकर के हमारे यहाँ पर क-, बहुत सारे प्रश्न भी उठे। कई बार तो संरचना को लेकर के ही प्रश्न उठ जाता है कि सबसे बड़ी समस्या जो इलेक्शन कमीशन के साथ में है कि इलेक्शन कमीशन का खुद का स्टाफ नहीं है, और खुद का स्टाफ ना होने के कारण से इलेक्शन कमीशन को निर्भर रहना पड़ता है राज्य और केंद्र के स्टाफ पर। तो संरचना पर ही क्वेश्चन खड़े हो जाते हैं। आप लगभग सुनते हैं कि हर बार ऐसा होता है इलेक्शन में कि ईवीएम को लेकर के प्रश्न खड़े हो जाते हैं, तो ईवीएम से चुनाव करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए, इस पर भी हम डिस्कस करेंगे। जैसे अभी क्या हुआ कि ब्रिटेन में चुनाव हुआ, और ब्रिटेन में चुनाव हुआ, कंप्लीट ब्रिटेन में जो चुनाव हुआ है वो बैलेट पेपर से हुआ। अगर हम बैलेट पेपर हम बैलेट पेपर से ही ईवीएम में आए थे, अगर हम ईवीएम हटाते हैं तो ईवीएम के अलावा हमारे पास क्या विकल्प कोई है ऐसा? और पारदर्शी बनाने के लिए हमारे पास सबसे बेहतर जो इस समय निकाय है वो ईवीएम ही है, तो हमें इसको भी अध्ययन करना है। इसी के साथ में इलेक्शन रिफॉर्म की बात आती है। अभी आपने देखा कि 2000 उसमें 18वीं लोकसभा का चुनाव होने से पहले जो इलेक्टोरल बॉन्ड था, इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के कैसा विवाद हुआ, ये इलेक्शन रिफॉर्म का ही पार्ट है। तो हमारे यहाँ इलेक्शन रिफॉर्म को लेकर के कई सारी समितियां बनी और सबने अपना अलग-अलग रिकमेंडेशन किया। उसी के तहत इलेक्टोरल बॉन्ड था। तो इलेक्टोरल बॉन्ड क्या है, ये कैसे कार्य करता है, किस प्रकार से पारदर्शी चुनाव कराने में इसकी भूमिका हो सकती थी और किस प्रकार से क्यों सुप्रीम कोर्ट ने इसे रद्द किया, ये सारी चीजें आप क्लास में इसे आपको बताया जाएगा। तो ये आपको यहाँ पर पढ़ना है। इसी के साथ में एक लंबे समय से मुद्दा बना हुआ है वन नेशन वन इलेक्शन का। ये आपके एस्से का टॉपिक भी हो सकता है, वन नेशन वन इलेक्शन। सरकार का जो एजेंडा था कि हम 2029 तक क्या करें, ऐसा चुनाव करवाएं। भारत में उन्नीस सौ इक्यावन बावन का चुनाव, उसके बाद सत्तावन का चुनाव, बासठ का चुनाव, सड़सठ का चुनाव, ये चार बार जो चुनाव हुए वो एक साथ हुए लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा के। लेकिन हुआ ये कि उन्नीस सौ सड़सठ में जब चुनाव हुआ तो उस समय कई बार देखा गया कि जो उस समय केंद्र में सत्ता है वो कई राज्यों में हार जाती है, और यहां से क्या हुआ कि प्रतिस्पर्धा अलग प्रकार से शुरू हो गई क्षेत्रीय दलों के साथ में, और यहां से चीजें जाकर के बिगड़ गई। इसका फायदा यह हो सकता है क्योंकि हम हर साल चुनावी मूड में होते हैं, एक बार अगर चुनाव हो जाए तो पांच साल सरकार को फ्री होकर के काम करने का मौका मिलेगा। तो ये टॉपिक भी आपको यही अध्ययन करना है। इसके साथ में एक हमारे यहाँ पर एक जो बहुत हर इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है, राजनीति का अपराधीकरण और अपराधीकरण का राजनीति। अभी लोकसभा का चुनाव हुआ, देखा गया बहुत बड़े पैमाने पर जो एमपी हैं उनके ऊपर बहुत सारे मुकदमे हैं, तो ये टॉपिक भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर जब हम अध्ययन करेंगे तो इलेक्शन कमीशन के बारे में डिटेल अध्ययन करेंगे कि इलेक्शन कमीशन किस किस रूप में अपनी भूमिका अदा करता है।
साथ में एक आपका इसी में है आरपीए एक्ट 1950 और आरपीए एक्ट 1951, इसकी क्या भूमिका है, इसी के तहत पूरा पॉलिटिकल पार्टियों को शासित किया जाता है, तो हम इसका भी अध्ययन करेंगे। जैसे राज्यसभा का कार्यकाल छह साल है, ये आपके संविधान में नहीं लिखा गया है, ये आरपीए एक्ट 1951 में लिखा गया है कि राज्यसभा का जो कार्यकाल है वो छह वर्ष का होगा। आपके संविधान में कहीं नहीं बताया गया इसके बारे में, तो आपको यहाँ पर भी इसके बारे में बताया जाएगा अध्ययन करने के लिए। इसी में बताया गया है कि एक कैंडिडेट अधिकतम दो संसदीय या दो विधानसभा की चुनाव से चुनाव लड़ सकता है, इससे अधिक नहीं लड़ सकता। इसी आरपीए एक्ट में ही बताया गया है कि अगर कोई व्यक्ति को अधिकतम दो साल से अधिकतम की सजा मिल जाती है या दो साल की सजा मिल जाती है तो चुनाव नहीं लड़ पाएगा। ये सब आरपीए एक्ट में प्रावधान है, तो ये सारी बातें आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पर संवैधानिक संरचना की बात करें तो आप ये पढ़ेंगे इलेक्शन कमीशन, इसके बाद में आपको जो पढ़ना है UPSC के बारे में पढ़ना है कि UPSC जो संस्था है इसका गठन, इसका कार्य क्या है और इसकी शक्तियां क्या हैं। तो ये चीजें आपको गठन, कार्य, शक्तियां, ये सारी चीजें पढ़नी है। इसके में जो यहां पर कुछ ऐसी गोपनीयता है, ये गोपनीयता किस हद तक सही है इसका भी अध्ययन आपको यहां पे करना है, गोपनीयता का भी। इसके पता चलता है कि प्रीलिम्स का पेपर हो गया और प्रीलिम्स पेपर होने के बाद डायरेक्ट रिजल्ट आता है और यहाँ आंसर की नहीं आती है, और एक साल के बाद में अब क्या होगा जब फाइनल रिजल्ट के साथ में आंसर की दी जाती है और उसके एक महीने के बाद फिर प्रीलिम्स का पेपर होता है ज़्यादा से ज़्यादा। ऐसे समय में को, कोई भी कैंडिडेट अपनी रणनीतियां कैसे तय करे, तो ये चीज़ें पढ़ना है। इसी के साथ में UPSC में क्या-क्या रिफॉर्म हुए हैं इसका भी अध्ययन करना है। इस रिफॉर्म के साथ जो कमेटियां बनाई गई उन कमेटियों ने क्या रिकमेंड किया इसका भी अध्ययन आपको करना है यहाँ पर। तो सारी चीजें हम लोग अध्ययन करेंगे। एक कमेटी बनी थी जिस कमेटी ने रिकमेंड किया कि जो भी व्यक्ति यहाँ पर इंटरव्यू से वापस आए उसे क्या कर दिया जाए, बी ग्रेड की नौकरी दे दिया जाए। इसी रिफॉर्म में एक कमेटी बनी जिसने कहा कि एक बार अगर वो प्रीलिम्स क्वालिफाई कर ले तो कम से कम उसे दो बार वैलिड कर दो कि दोबारा उसे प्रीलिम्स में ना बैठना पड़े। तो ऐसी कमेटियों का गठन हुआ है। इन सब के बारे में हम लोग यहाँ पर अध्ययन करेंगे UPSC के बारे में। तो एक इलेक्शन कमीशन हो गया, दूसरा आपका UPSC हो गया, इसका अध्ययन हमें करना है। इसके साथ में आप हमें अध्ययन करना है कैग का, जो भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक होता है, इसकी भूमिका क्या है? अब इसका कार्य होता है भारत सरकार के और राज्य सरकार के अकाउंट का ऑडिट करना, तो हमें इसके बारे में यहां पर अध्ययन करना है। इसी के साथ साथ में हम यहीं पे जो अध्ययन करेंगे वो एससी कमीशन के बारे में, एसटी कमीशन के बारे में और ओबीसी कमीशन के बारे में, इनको भी संवैधानिक दर्जा दे दिया गया है, तो इन कमीशन के बारे में भी हम यहीं पर अध्ययन करेंगे। अब हम आते हैं यहां पर, जैसे मैंने बताया था कि जो गैर संवैधानिक संस्था या जो, जो आपकी वैधानिक निकाय हैं, तो वैधानिक निकाय कौन-कौन से हैं, अगर इनकी हम बात करें तो यहां पर हम अध्ययन करेंगे इसमें आपका एनएचआरसी, इसके साथ में सीबीसी जो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर है उसका भी अध्ययन यहीं पर करेंगे, एनएचआरसी, सीबीसी। उसके साथ में जो यहाँ पर नेशनल वुमेन कमीशन है, राष्ट्रीय महिला आयोग, उसके साथ में जो आपका राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग है उसका अध्ययन यहीं पर करेंगे हम। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे जो आपके गैर संवैधानिक संस्था हैं उनके बारे में जो हमें डिस्कस करना है। उसके साथ में जो अगला टॉपिक हमें लेना है, कुछ ऐसी संस्था आपके यहाँ पर है जो रेगुलेटरी इंस्टीट्यूशन है। ये संस्था अपने आप में इस प्रकार से है कि स्वायत्त संस्था के रूप में है और ये उस क्षेत्र में पर्टिकुलर विशेष कार्य करती हैं। जैसे आपकी जो विनियामकीय संस्थाएं हैं, इन संस्थाओं में एक नाम आपका आता है सेबी का, एक नाम आपका आता है इडा का, और एक नाम आपका है यहाँ ट्राई का, और ऐसे ही एक बना दिया गया है रेरा। अब जैसे सेबी का काम है मार्केट को मैनेज करना, जो शेयर मार्केट को मैनेज करना, इडा का काम क्या है इंश्योरेंस सेक्टर को ये देखना, ट्राई का काम क्या है दूरसंचार संस्थाओं को का पूरा वो देखना, और रेरा का काम क्या है रियल एस्टेट का। जैसे कई बार आप जब जमीनें लेने की बात करते हैं तो जब जमीन लेने की बात करते हैं तो आप क्या उस समय बोल रहे होते हैं, जो लैंड का ऑनर होता है, जो उस समय मार्केट में लैंड बेच रहा होता है कंपनी, उससे आप बोलते हैं कि रेरा अप्रूव है या नहीं। तो रेरा अप्रूव होने का मतलब कि जमीन आपकी क्या है, सही है। तो ऐसे हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे यहाँ पर इन विनियामकीय संस्थाओं के बारे में। इसके बाद जो हम अगला टॉपिक लेंगे यहाँ पर, एक आपका है दल बदल कानून। इसके बहुत सारे ऐसे प्रावधान अब इस समय जो निकल के आ रहे हैं जो कोर्ट में भी विवाद में बने हुए हैं कि क्या इस पर क्या डिसीजन लिया जाए दल बदल को लेकर के। अभी जो 2024 में लोकसभा का चुनाव हुआ, इसमें आपने देखा कि कई ऐसे अलग-अलग दल के लीडर हैं जो अपने दल के साथ में बगावत करके और दूसरे दल में शामिल हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश का ही ऐसा केस आया कि कई ऐसे एमएलए थे जिन्होंने राज्यसभा के दौरान उन्हें वोटिंग करनी थी, लेकिन वो क्रॉस वोटिंग करके और क्रॉस वोटिंग करके और जाकर के अपने दल के अगेंस्ट में चले गए। तो क्या क्रॉस वोटिंग करना दल बदल के दायरे में आएगा? तो ये दल बदल के दायरे में नहीं आता। आपको ये इसके बारे में यहाँ पर अध्ययन करना है। असंतोष दल बदल के दायरे में आए या ना आए, ये भी राजस्थान में ऐसे मुद्दे उठ गए। तो ये यहाँ पर इसके साथ में अगर कोई कैंडिडेट जो एमपी है या एमएलए है वो कब दल बदल के दायरे में आएगा और कब दल बदल के दायरे में नहीं आएगा। अगर उसे पार्टी अप निकालती है तो दल बदल के दायरे में आएगा नहीं आएगा, या खुद वो पार्टी छोड़ता है तो दल बदल के दायरे में आएगा या नहीं आएगा। ये सारी चीजें हमें इसमें पढ़ना है क्योंकि ये लोकसभा चुनाव के दौरान सबसे चर्चित मुद्दे में ये भी था। तो हम यहाँ पर देखेंगे इसके बारे में दल बदल के साथ में फिर जो हम एक यहाँ पर एक टॉपिक ले लेंगे और वो ले लेंगे अनुसूचियों के बारे में। अनुसूचियां, तो इसमें आपको जो पढ़ना है बेसिकली बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है। जैसे आपकी आठवीं अनुसूची है, सातवीं अनुसूची है, दसवीं अनुसूची है। अब दसवीं अनुसूची ही आपकी दल बदल से है, तो ये आपको उस समय पढ़ाते समय बता दिया जाएगा। सातवीं अनुसूची के जो सब्जेक्ट हैं ये आपके प्री में आते हैं। आठवीं अनुसूची में आपकी लैंग्वेज है, भाषा है, और ये बाईस भाषाएं हैं, ये प्री में आपके आता है। और ऐसे आपकी ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची है जो लोकल गवर्नमेंट को लेकर के हैं, इनसे कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन सा सब्जेक्ट कितने सब्जेक्ट हैं। तो ये अनुसूचियां हैं आपको जो यहाँ पर पढ़ना है, बहुत शॉर्ट में पढ़ना है, ये आपको क्लास में करवाया जाएगा। इसके अलावा एक यहाँ पे हम लोग टॉपिक लेंगे जनजातीय मुद्दे। अब जो जनजातीय मुद्दे हैं इसको हम एक संविधान में आपकी अनुसूची है फिफ्थ और एक है आपकी सिक्स्थ अनुसूची, और यहीं पर ये संविधान में नहीं है लेकिन एक प्रावधान है आईएलपी का।
जो नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र है भारत का, नॉर्थ ईस्ट में जो आपके अरुणाचल अरुणाचल, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ये सब जो क्षेत्र हैं, इसमें कई क्षेत्र हैं जो आईएलपी के माध्यम से क्या है कि वहाँ पर कवर किए गए हैं कि यहाँ पर जाने के लिए आपको आईएलपी कार्ड के माध्यम से जाना पड़ता है। वो कार्ड लेंगे तभी आप इंटर कर पाएंगे। उसमें लिखा होता है कितने समय के लिए आपको रुकना है, कितने समय वहाँ से निकलना होगा, वो सारी चीज़ें लिखा होगा, उसमें गाइडलाइंस मेंशन होती हैं। तो यहाँ पर जो आपको अध्ययन करना है आईएलपी छठवीं अनुसूची के तहत अगर हम बात करें तो यहाँ पर छठवीं अनुसूची के तहत आपके जैसे आपका असम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, अस और मिजोरम हो गया, ये राज्य क्या हैं, यहाँ पे 10 एडीसी हैं इसके तहत। और ये एडीसी ही क्या करती हैं, यहाँ का पूरा शासन संभालती हैं, यही कानून बनाती हैं, यही कानून को लागू करती हैं और यही न्याय करती हैं। ये अपने आप में पार्लियामेंट और विधा, उसमें विधानमंडल के रूप में होती हैं कि एडीसी का ही कानून यहाँ पे चलता है, इसी के माध्यम से ये 10 क्षेत्र शासित हैं। तो छठी अनुसूची के तहत ये अध्ययन करेंगे और पांचवी अनुसूची के तहत अध्ययन करेंगे हम। तो ये जनजातियों से संबंधित मुद्दे हैं। तो एक हम यहाँ पर लेंगे कि जनजातीय मुद्दे, जैसे आपको पता है कि मणिपुर में क्या हुआ, कुकी और मैती के मध्य विवाद हुआ। इस विवाद का कारण क्या है और इस विवाद के कारण में इन अनुसूचियों के तहत जो प्रावधान है उसकी क्या भूमिका है, तो ये सब हम लोग इस क्लास में डिस्कस करेंगे कंप्लीट। तो जनजातीय मुद्दे के साथ में एक जो यहाँ पर टॉपिक आपका बचता है वो बचता है अधिकार संबंधी मुद्दे। अधिकार संबंधी मुद्दे की बात करें तो ये वैसे आप पढ़ेंगे आर्टिकल 19 पढ़ते समय कि नाइनटीन वन ए में इसका प्रावधान है आरटीआई के बारे में। तो आरटीआई के बारे में आप यहां पर पढ़ेंगे और साथ में उपभोक्ता संरक्षण अधिकार जो है, उपभोक्ता संरक्षण अधिकार, ये आपको यहां पर पढ़ना है अधिकार संबंधी मुद्दे में। और एक लास्ट टॉपिक जो आपको यहां पर पढ़ना है जो है लोक नीतियां। और लोक नीतियां क्या होता है, ये प्रीलिम्स का पार्ट है। तो यहाँ पे जो पब्लिक पॉलिसी है वो आपको अध्ययन करना है और ये बेसिकली आपका प्रीलिम्स का पार्ट है। तो इस आधार पे हम क्या करेंगे, पूरे syllabus का अध्ययन यहाँ पर करेंगे और यही तरीका होगा कि जिसके माध्यम से आपको इस सब्जेक्ट को पढ़ना है। अब इसे पढ़ने के लिए आपको सोर्स में क्या-क्या चीजें रखना है।
तो रिसोर्स क्या चीज़ें होगा? रिसोर्स में एक तो आपको क्लास में इस प्रकार से क्लास नोट्स दिया जाएगा कि इसके अलावा आपको कोई भी चीज़ें पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। पहला तो क्लास नोट्स होगा ही, लेकिन अब जरूरी नहीं है कि सारे के सारे कैंडिडेट एक जैसे होते हैं। हो सकता है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हों कि जिनका बेसिक ही अभी नहीं है, तो उनके लिए यहाँ पर क्या है कि उन्हें दो एनसीईआरटी की किताब पढ़नी होती है, और वो एनसीईआरटी की जो किताब है लोकतांत्रिक राजनीति, तो लोकतांत्रिक राजनीति जो है आपको ये पढ़ना है यहाँ पर, और ये इसमें दो पार्ट हैं, आपका पार्ट वन और पार्ट टू, ये पढ़ना है आपको एनसीईआरटी। और उसके अलावा एक ये आपकी नाइन टेंथ की किताब है, उसके बाद इलेवेंथ क्लास की एक किताब है भारत का संविधान सिद्धांत व व्यवहार, ये इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी है। अगर इस दोनों किताब को ना पढ़ना चाहें, अगर सिर्फ यही पढ़ लें तो ये सफिशियंट है, लेकिन अगर बिल्कुल फ्रेशर हैं और कुछ भी आइडिया नहीं है तो आपको ये पढ़ना होता है। उसके बाद में एक किताब जो आपको रिकमेंड की जाती है, जो स्टैंडर्ड किताब, वो है आपकी एम लक्ष्मीकांत। ये रिसोर्स आपको क्लास नोट के साथ में रखने हैं। इसके अलावा जैसे उसमें मार्केट में डीडी बसु है, पढ़ने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ना आपको इतना उसमें इस प्रकार से दिया है कि ना आप पढ़ करके समझ पाएंगे और थोड़ा सा आपके दायरे से बाहर होगी। सुभाष कश्यप है, तो सुभाष कश्यप की आपको जो पढ़ना है, सुभाष कश्यप की एक किताब है जो थोड़ा सा अलग है, लेकिन जो एक सुभाष कश्यप ने लिखा है वो लिखा है हमारी संसद, और उसमें पार्लियामेंट, पार्लियामेंट कमेटी, इन सब के बारे में बहुत अच्छा बताया गया है। तो आपको क्या करना है, हमारी संसद ये आपको पढ़ना है, सुभाष कश्यप की है और ये अच्छी बुक है कि इसे, तो ये हमारे हो गए रिसोर्स कि जिसे आपको पढ़ना है। इसके अलावा अगर इसे आप पढ़ना चाहते हैं तो जैसे आप वेबसाइट में, जैसे जो पार्लियामेंट की वेबसाइट है उसे जा कर के आप पढ़ सकते हैं, पीआईबी न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं। तो न्यूज़पेपर में भी बहुत सारे ऐसे आर्टिकल आते हैं कि जिसके माध्यम से आप क्या करेंगे कि इन सब्जेक्ट को तैयार करेंगे। अब अगर हम बात करते हैं कि इस पेपर की भूमिका क्या है, हमें अगर हम देखें कि इस पेपर की भूमिका क्या है हमारे प्रीलिम्स और मेंस एग्जाम की अगर हम बात कर लें तो जैसे हम UPSC में अगर इसकी भूमिका की बात करते हैं तो पहली भूमिका हम यहाँ पर हम बात कर लें प्रीलिम्स एग्जाम की। ये आपको भी पता है कि प्रीलिम्स एग्जाम में 200 नंबर के 100 क्वेश्चन आते हैं। मैं डेटा के आधार पर मैं आपसे बात करूंगा कि 2017 में अगर हम बात करें तो 17 में यहां पर जो आपके UPSC में क्वेश्चन पूछे गए, एवरेज लगभग यहां पर 17 में क्वेश्चन थे वो 14 क्वेश्चन थे। जबकि जब हम यहां पर 19 की बात करते हैं, 19 में, तो 19 में जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं वो 15 क्वेश्चन पूछे गए हैं। वहीं 20 में बात करें तो 17 क्वेश्चन पूछे गए हैं। 21 में क्वेश्चन की संख्या थी 19 और वहीं 22 में अगर हम बात करें तो 22 में क्वेश्चन यहां पर थोड़ा सा कम हुए और यहां पे क्वेश्चन आया 10। जब हम 2023 की बात करते हैं तो 23 में यहां पर 15 क्वेश्चन थे, जबकि 2024 में 20 क्वेश्चन थे। अब समझना यहाँ पे UPSC में जो कट ऑफ है वो कट ऑफ कितना है कि अगर आपने 50 क्वेश्चन सही सही कर लिया है 48 से 50 क्वेश्चन के बीच में तो प्री क्वालिफाई हो जाता है। अकेले एक पेपर से जो भूमिका है, अगर हम औसत की बात करें तो कम से कम औसतन 15 क्वेश्चन इसे हम मान के चलते हैं पेपर में। तो 100 यहाँ पे आपको 30 नंबर कम से कम तो यही से मिल जा रहा है। 2024 में 20 क्वेश्चन पूछे गए, तो प्रीलिम्स में ये भूमिका है UPSC में। अगर हम यूपीपीसीएस की बात करते हैं यहाँ पे, तो यूपीपीसीएस में औसतन यहाँ पे 150 क्वेश्चन आते हैं आपके 200 नंबर के। कम से कम अगर क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर 15 से लेकर के 20 क्वेश्चन आपके polity के होते ही होते हैं। 15 से 20 क्वेश्चन आपके polity के हैं। तो ये भूमिका प्रीलिम्स एग्जाम में है। अगर हम मेंस एग्जाम की बात करते हैं तो मेंस एग्जाम जैसे आपका UPSC का और यूपीपीसीएस का, इसमें औसतन कम से कम दोनों में आपको पता है कि 20 क्वेश्चन आते हैं और इस 20 में से कम से कम 9 क्वेश्चन आपके हैं जो आपसे पूछे जाते हैं मेंस एग्जाम में। तो इस 20 क्वेश्चन में 9 क्वेश्चन सीधे सीधे किसके हैं, आपके polity और Governance के हैं। तो इस सब्जेक्ट की भूमिका जो है प्रीलिम्स में और मेंस में आप समझ रहे हैं कैसे है, अलग अलग तरीके से व्यवहारिक व्यवहारिक क्वेश्चन पूछे गए हैं।
जैसे एक बार पूछा गया लीगल सर्विस के बारे में, एक बार पूछा गया मनपसंद विवाह का अधिकार कहाँ पे प्रावधानित है। तो अलग-अलग तरह से, जैसे 2023 की बात करें तो 23 में जो क्वेश्चन पूछा गया, हुआ ये कि उसी बीच में प्रेसिडेंट का चुनाव हुआ था 2022 में। तो यहाँ पे जो प्रेसिडेंट के उस पर चुनाव पूछा, उसमें इलेक्शन पे जो क्वेश्चन पूछा वो इस प्रकार से UPSC में पूछा कि वहां पे राज्यवार आधार पे जो एमएलए की वोट की वैल्यू है उस पर क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो यहां से जो क्वेश्चन आते हैं अब ट्रेडिशनल क्वेश्चन नहीं आते। PCS में तो भी ट्रेडिशनल क्वेश्चन आ जाते हैं, बट UPSC में जो क्वेश्चन आते हैं वो अप्लाइड क्वेश्चन आते हैं। तो आपको जो ये कंप्लीट syllabus तैयार करना है वो अप्लाइड फॉर्म में ही तैयार करना है कि जो चीजें इस समय चल रही हैं उस दायरे में जाकर के आपको पढ़ना है। जैसा मैंने आपको बताया था कि 2020 में जब 2017 में यूपी में सरकार बदली तो बहुत बड़े पैमाने पर यहां पर नाम बदले गए, और उसका परिणाम ये हुआ कि उस समय जब क्वेश्चन पूछा गया तो पूछा गया कि नाम चेंज करने का अधिकार, जो नाम बदलने का वो है, कहां पे प्रावधानित है। तो यहां पे अनुच्छेद 3 में प्रावधान है। तो वो नहीं पूछा कि किस कौन कौन सा नाम कहां कहां पे बदला गया है, वो ये पूछा कि प्रावधान कहां पर है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसकी जो भूमिका है आपके प्रीलिम्स एग्जाम में, मेंस एग्जाम में एक अच्छी भूमिका आपकी है इस एग्जाम, इस पेपर की। तो इसे इसी आधार पर हम लोग तैयार करेंगे।